Hello friends, welcome to our Study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए NCERT geography class 11 से यहाँ आपकी जो है Book-1 चल रही थी, यानी भारत भौतिक पर्यावरण पढ़ रहे हैं। इसी क्रम में आज आपका जो है यहाँ पर अध्याय छठवां है। आज हम यहाँ पर मृदा के बारे में जानेंगे, इसके भौतिक संगठन के बारे में जानेंगे, भारत में कौन-कौन सी मृदा पाई जाती है, ये सब बातें इस अध्याय के तहत हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर और क्या-क्या नोट डाउन करना है। देखिए, बात कर लें अगर मृदा की, तो मृदा जो है हमारी पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत है। ये बात आप अच्छे से जानते हैं और आप पहले पढ़कर आए हैं। सबसे ऊपरी परत हमारी मृदा है, ठीक है। और ये जो मृदा है, ये इसमें इसका रोल ये होता है कि भाई इसमें जो पौधे वगैरह हैं इनकी जड़ें विद्यमान होती है, इनको ये पोषक तत्व प्रदान करती है। यानी कि मृदा के अंदर क्या है, तमाम पोषक तत्व होते हैं जो विभिन्न पौधे यानी ग्रहण करते हैं और अपनी वृद्धि करते हैं। ये बात आप ऑलरेडी जानते हैं। देखिए, मृदा के निर्माण की प्रक्रिया जो है कोई एक या दो साल में नहीं होती है। मृदा का निर्माण लगभग लाखों सालों की प्रक्रिया के फलस्वरूप मृदा का निर्माण हुआ है। और आप यहाँ पर जो मृदा में भिन्न भिन्न तत्व देख रहे होंगे वो कहीं ना कहीं तापमान या फिर वर्षण की वजह से उन तत्वों की यहाँ पर उपलब्धता होती है। यानी कहीं कहीं आप देखते होंगे मृदा में कुछ तत्वों ज़्यादा होते हैं, कुछ तत्व वहाँ पर कम होते हैं। तो वो तापमान और वर्षण या फिर और जो कार्य जो है कारक हैं उन सब पर निर्भर करता है। यानी और जो, अ, कारक हैं, वायुमंडलीय कारक हैं, उनकी वजह से मृदा पर ये सब निर्भर करता है, ठीक है। तो यहाँ पर मृदा की अगर हम बात कर लें तो मृदा के बारे में कुछ चीज़ें आप पहले पढ़कर आ चुके हैं। जैसे मृदा में जो ह्यूमस होता है, यानी ह्यूमस या जिसे कार्बनिक पदार्थ हम कहते हैं, तो ह्यूमस की यहाँ पर आपको पता होगा लगभग मात्रा जो होती है मृदा में वो 5 से लेकर 10% होती है, ठीक है। वहीं अगर खनिज की बात करें, यानी खनिज पदार्थों की बात करें, तो मृदा में खनिज पदार्थ जो होते हैं वो 40 से लेकर 45% तक खनिज पदार्थ होते हैं, ठीक है। वहीं इसमें अगर देखा जाए मृदा के अंदर, तो मृदा के अंदर जल की मात्रा जो होती है 25% के लगभग होती है, वायु जो होती है उसकी मात्रा भी 25% के लगभग होती है। यानी कि ये मृदा में पाए जाते हैं, ये तत्व मृदा, मृदा में विद्यमान होते हैं। देखिए, इन सब के बारे में आप पूर्ववर्ती जो आप कक्षाएं थी आपकी क्लास 9 टेंथ, वहां पर आप पढ़कर आए हैं ऑलरेडी। I hope, मैं नहीं समझता हूँ आप यहाँ पर दोबारा ये लिखना पड़ेगा आपको, क्योंकि ऑलरेडी आप लिख चुके हैं ये, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं मृदा की यहाँ पर इस चैप्टर के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर वही है कि मृदा जो है हमारी भूपर्पटी, यानी कि आपकी जो सबसे ऊपरी परत है उसकी सबसे महत्वपूर्ण परत है और एक मूल्यवान संसाधन है। मूल्यवान संसाधन क्यों है वो आप ऑलरेडी जानते हैं, क्योंकि हमारी जो दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति है वो सब उस सब के लिए हम किस पर निर्भर, निर्भर करते हैं, मिट्टी पर निर्भर करते हैं। यानी कि हमारे जो खाद्यान्न वगैरह हैं जिनसे हम जीवित रहते हैं, जो हमारे खाने में जिन्हें इस्तेमाल करते हैं खाद्यान्न वगैरह, वो सब इसी परत में उगाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसमें पहला पॉइंट ये नोट डाउन कर लेना कि मृदा जो है वो भूपर्पटी की सबसे महत्वपूर्ण परत है और एक, एक मूल्यवान संसाधन है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर अगर बात करें इसका मृदा का विकास कैसे हुआ है, तो ये अपक्षय है, यानी कि आप देखते होंगे शैल चट्टानें टूट फूट जाती हैं, यानी कि वर्षा की वजह से, ताप ताप की वजह से, तो उनके टूटने के या फूटने के फल फलस्वरूप जो है उन चट्टानों के जो अवे जो होते हैं अवशेष होते हैं वो मृदा में मिल जाते हैं। तो ऐसे करके मृदा का निर्माण होता है, मृदा में ऐसे करके पोषक तत्वों का जो विद्यमान पाए जाते हैं ऐसे करके, ठीक है। तो यहाँ बताया गया अपक्षय और क्रमण। क्रमण का मतलब ये है कि यहाँ पर एक क्रम यानी कि लंबा समय लगता है भाई मृदा को तैयार होने में, हमने बताया था, यानी लाखों सालों की प्रक्रिया के फलस्वरूप मृदा का निर्माण हुआ है। तो अपक्षय और क्रमण क्रमण के विभिन्न कारक जनक सामग्री पर कार्य करके, जनक सामग्री का मतलब यह है कि भाई जो आपके शैल हैं यानी कि जो आपकी चट्टानें हैं, जो जो प्रमुख चट्टानें हैं उनके टूट फूटने के उपरांत उनसे मिलने वाले जो पोषक तत्व होते हैं वो मृदा में मिल जाते हैं और ऐसे करके मृदा की उर्वरता और बढ़ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर वह कहा गया है अपक्षय और क्रमण के विभिन्न कारक जनक सामग्री पर कार्य करके मृदा की एक पतली परत का निर्माण करते हैं, ठीक है। यानी जनक सामग्री का मतलब ये है कि जो आपने देखा था कुछ कौन कौन सेल जनक सेल होते हैं, आग्नेय, कायांतरित, ठीक है, अवसादी, इनके बारे में पढ़ा था आपने, तो वही यहाँ पर बातें कही गई हैं जो उन्हें जनक सेल के रूप में उनसे ये इसका जो मृदा का निर्माण हो रहा है, ठीक है। अगर हम बात करें मृदा सेल की, तो मृदा सेल क्या होता है? देखिए मृदा सेल जो है, शैल का मतलब चट्टान है, ये मलबा और जैव सामग्री का सम्मिश्रण होती है जो पृथ्वी की सतह पर विकसित होते हैं। यानी मृदा सेल की अगर बात कर लें तो किस किस का मिश्रण है ये? मलबा, ठीक है, यानी कि और यहाँ पर जो जैव सामग्री है इसका सम्मिश्रण है और ये पृथ्वी की विभिन्न यानी सतह पर विकसित होता है ये, ठीक है, ये नोट कर लिया होगा। अब देखिए मृदा के निर्माण को प्रभावित करने वाले कुछ कारक हैं जो मैंने पहले जिक्र कर दिया था वायुमंडलीय कारकों का। यहाँ पर इसमें आपके जो है प्रभावित करने वाले कारकों में यहाँ पे उच्चावच, जनक सामग्री, यानी जनक सामग्री का मतलब सेल कौन सा है भाई, मृदा का सेल मान लेते हैं, कोई यहाँ पे अवसादी है, कायांतरित है, आग्नेय है, कौन सा सेल है, ठीक है, तो वो भी इंपॉर्टेंट करता है, उसके अकॉर्डिंग मृदा का प्रभाव हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे वही कहा गया मृदा निर्माण को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक में उच्चावच, जनक सामग्री, जलवायु, वनस्पति और अन्य जीव रूप और समय। यानी अन्य जीवी रूप का मतलब ये है कि भाई वहाँ पर वहाँ पर रहने वाले जीव जंतु कैसे हैं। जीव जंतुओं से मतलब यहाँ पे अभिप्राय ऐसे है, जैसे मान लीजिए बहुत सारे जीव जंतु जो होते हैं वो केवल पशुचारण यानी कि वो जो होते हैं केवल पेड़ पौधों पर डिपेंड करते हैं, यानी प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं, केवल हरे पौधे या पेड़ पत्तियों को खाते हैं। तो उनसे क्या होता है, उनके जो खुर वगैरह होते हैं, आपने देखा होगा जानवरों के खुर जो होते हैं पैरों में होते हैं खुर, उनसे क्या होता है मिट्टी जो होती है वो कहीं ना कहीं खुद जाती है, यानी मिट्टी की आपने देखते होंगे ऊपरी परत का नुकसान हो जाता है, ठीक है, ऊपरी परत यानी कि खराब हो जाती है। आपने देखा होगा, पढ़ा भी होगा कि ज़्यादातर ज़्यादा पशुचारण करने से मृदा की ऊपरी परत को नुकसान होता है। नुकसान इसी वजह से होता है जो जो जानवरों के पैर होते हैं, जैसे घोड़ा हुआ, भैंस हुई, गाय हुए, इनके पैरों में जो खुर लगे होते हैं, ठीक है, यानी आम भाषा में आप जानते होंगे जैसे हमारे नाखून होते हैं वैसे उनके खुर होते हैं पैरों में, तो उनसे क्या होता है मृदा की ऊपरी परत को नुकसान होता है। तो यहाँ पर वही बात बताई गई है कि ये सब चीज़ें जो होती हैं वो कहीं ना कहीं मृदा के निर्माण को प्रभावित करती हैं। तो थर्ड पॉइंट आपने नोट कर लिया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर।
अब देखिए मृदा के घटक कौन कौन से होते हैं वो भी जान लेते हैं। मृदा के घटकों की बात करें तो यहाँ पे खनिज कण, खनिज कण आप जानते हैं, जो जो खनिज आपके पाए जाते हैं विद्यमान है। ह्यूमस, देखिए ह्यूमस का मतलब होता है सड़ी गली सामग्री। सड़ी गली सामग्री से अभिप्राय जीव जंतुओं के अवशेष हो सकते हैं, पेड़ पत्तों के सड़े गले अवशेष हो सकते हैं, ठीक है। यानी ह्यूमस यानी कार्बनिक पदार्थ या फिर सड़े गले अवशेषों को यहाँ पे ह्यूमस के रूप में जाना जाता है। तो वो भी यहाँ पर आप देखते होंगे पेड़ पत्ते, जो पेड़ पौधे वगैरह जो होते हैं अपने पत्ते वगैरह गिरा देते हैं, वो पत्ते क्या करते हैं, यानी सड़ गल कर मिट्टी में फिर से मिल जाते हैं। तो ऐसे करके जहाँ पर ह्यूमस है वो ह्यूमस यानी कि मृदा को प्राप्त हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जल तथा वायु होते हैं, तो ये आपने चौथा पॉइंट नोट कर लिया। और देखिए इनके बारे में मैंने बता भी दिया है कितना कितना संगठन है, तो आप चाहें लिखना चाहें तो यहाँ पर लिख भी सकते हैं। जैसे मैंने बताया था जल और वायु जो पच्चीस पच्चीस परसेंट है, ह्यूमस पाँच से दस परसेंट है और खनिज कण चालीस से पैंतालीस परसेंट तक पाए जाते हैं। इसके बारे में मैंने बताया भी था अभी आपको, ठीक है, और आप जानते भी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वही लिखा गया है, इनमें से प्रत्येक की मात्रा मृदा के प्रकार पर निर्भर करती है, यानी कि इनमें से प्रत्येक की मात्रा होना या फिर उनमें कमी होना इनके प्रकारों पर निर्भर करती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, अब आपने प्रकार जान लिए। अब देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर बात कही गई है इस वाले जो पैराग्राफ है, इस वाले पैराग्राफ में Soil प्रोफाइल की बात कही गई है, यानी मृदा परिच्छेदिका की बात कही गई है। देखिए आप अगर मिट्टी की एक परत खोदें, इस तरह से मिट्टी की एक परत, सॉरी यहाँ पर सीधा सीधा बनाना था मुझे, इस तरह से एक मिट्टी की परत आप खोदें तो यहाँ पर आपको संस्तर देखने को मिलेंगे, यानी कुछ यहाँ पर कुछ अलग सी मिट्टी निकलेगी, यहाँ पर कुछ अलग सी मिट्टी निकलेगी, यहाँ पर कुछ अलग सी मिट्टी निकलेगी और एंड में नीचे नीचे बिल्कुल कुछ अलग सी चट्टाने टाइप निकल के आएंगी। तो ये मृदा के संस्तर बोले जाते हैं, इन्हें मृदा परिच्छेदिका, Soil प्रोफाइल इसके नाम से जाना जाता है। देखिए यहाँ पर एक बात मैं इसमें बताना चाहूँगा जियोग्राफी के संदर्भ में, यहाँ पर मृदा संस्तर के तीन स्तर बताए गए हैं, जबकि आप इन्वायरमेंटल स्टडीज में जाएंगे वहां पर मृदा संस्तर के यानी Soil परिच्छेदिका में चार संस्तर बताए गए हैं। वैसे वास्तविक रूप में होते चार ही हैं, लेकिन इन्होंने ऊपर के तीन काउंट किए हैं और नीचे वाले को इन्होंने ओ के रूप में या अवसादी के रूप में यानी कि चट्टान के रूप में काउंट कर लिया है, ठीक है। वास्तविक रूप में चार ही होते हैं, यहाँ पर वो चार ही हैं, लेकिन इन्होंने ये कर दिया है, ऊपर के इन्होंने तीन दिखा दिए, नीचे का अलग मान लिया, ठीक है, जबकि सम्मिलित रूप से चार होते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक बात और बता दूं मैं, यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी आपको पढ़ने को मिलेंगी जो ईवीएस पे यानी एनवायरमेंटल स्टडीज़ में उन्हें और डिटेल में बताया गया है, यहाँ पर उतना डिटेल में नहीं बताया गया है, ये भी आप ध्यान रखना। तो आप अब कमेंट करके मुझे ये मत कहना कि सर ये छूट रहा है, छूट नहीं रहा है, वो आप ईवीएस में कवर कर लेंगे वहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर यहाँ पर देखें कि अगर हम भूमि में गड्ढा खोदें, ठीक है, यानी कि हम भूमि में गड्ढा खोदने पर हमें मृदा की तीन परतें दिखाई देती हैं। चौथा पॉइंट नोट कर लेना कि भूमि में गड्ढा खोदने पर हमें मृदा की तीन परतें दिखाई देती हैं, ठीक है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, संस्तर कहते हैं, संस्तर कहते हैं, ठीक है। सबसे पहला संस्तर है का संस्तर, यानी ए संस्तर या का संस्तर, ठीक है। तो का संस्तर सबसे ऊपरी खंड होता है जहां पौधों की वृद्धि के लिए अनिवार्य जैव पदार्थ, खनिज पदार्थ और पोषक तत्व, इनका इन सबका जल का संयोग होता है। ये आप पांचवें का पहला सब पॉइंट नोट कर लेना, यानी कि सबसे ऊपर वाला संस्तर जो होता है ए संस्तर या का संस्तर जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीजें विद्यमान होती हैं, यानी खनिज पदार्थ वगैरह जो होते हैं, जैव पदार्थ होते हैं, पोषक तत्व हैं, जल वगैरह, इन सब का संयोग यहाँ पे पाया जाता है, ठीक है।
तो ये यहाँ पर आपने इसके बारे में देख लिया का संस्तर के बारे में। अब खास खास स्तर की बात करें, देखिए खास स्तर की इन्होंने बात कही है यहाँ पे सेकंड सब पॉइंट, ये का और गा के बीच में स्थित होता है, ठीक है, यानी कि ये खास संस्तर है, का संस्तर और गा संस्तर के बीच संक्रमण खंड होता है। संक्रमण खंड का मतलब ये है कि भाई इसमें कुछ तत्व जो होते हैं का संक्रमण के भी पाए जाते हैं और कुछ तत्व जो होते हैं गा वाले के भी आ जाते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि भाई कुछ चीज़ें जो हैं वो ऊपर से आ गई यहाँ पर और कुछ नीचे से आ गई, तो ऐसे करके ये इसका निर्माण खा वाले का हो जाता है, बी वाले का हो जाता है, ठीक है, बी वाले संस्करण का या का संस्करण का। तो वो बात यहाँ पे कही गई है। <clears throat> तो यहाँ पर आप नोट कर लेना पांचवें का सेकंड सब पॉइंट कि खा संस्तर, का संस्तर तथा गा संस्तर के बीच संक्रमण खंड होता है, जिसे नीचे व ऊपर दोनों से पदार्थ प्राप्त होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, अब बात करते हैं गा संस्तर की, यानी पांचवें का थर्ड सब पॉइंट। गा संस्तर की रचना जो होती है वो ढीली जनक सामग्री से होती है, ठीक है। और यहाँ पर बताया गया है, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताई गई है यहाँ पर, वो आप ध्यान रखना कि ये सबसे पहले निर्माण गा संस्तर का ही होता है। यहाँ पर कहा गया है कि गा संस्तर की रचना ढीली जनक सामग्री से होती है और यह परत मृदा निर्माण की प्रक्रिया में प्रथम अवस्था में होती है, ठीक है, और अंततः ऊपर की दो परतें इसी से बनती हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि सबसे जो पहली परत मानी जाती है मृदा निर्माण की, वो ये सी वाली परत या गा स्तर वाली परत मानी जाती है, और बाद बाकी ऊपर की ये दोनों परतें हैं वो इसी से निर्मित होती हैं। ये आप बात आप ध्यान रखना, ठीक है। ये देखिए एस के ओझा वाली किताब में ये सब चीज़ें, कुछ कुछ चीज़ें जैसे क्या है यहाँ पे डिफाइन कर दी हैं, कुछ जो आपकी इन्वायरमेंट वाली किताब है वहाँ पे डिफाइन नहीं की हैं, तो इसलिए अगर आप दोनों को पढ़ेंगे तो आपके माइंड में सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप पाँचवें का थर्ड सब पॉइंट आप नोट कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए यहाँ पे बताया गया है कि परतों की ये व्यवस्था है, इसी में अगला सब पॉइंट, चौथा सब पॉइंट, परतों की इस व्यवस्था को मृदा परिच्छेद का कहा जाता है, Soil प्रोफाइल कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इन्होंने फिर वही चौथा संस्तर डिफाइन किया है, यानी इन तीन संस्तरों के नीचे एक चट्टान होती है जिसे जनक चट्टान अथवा आधारी चट्टान कहा जाता है, यानी कि इन्होंने डिफाइन किया है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर माने इन्होंने तीन संस्तर हैं, लेकिन वास्तविक रूप से चार संस्तर गिने जाते हैं। यानी अगर आप कहीं एग्जाम में टिक लगाएंगे तो चार संस्तरों का टिक लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि इन्होंने क्या किया है कि इन्होंने डी वाले को जनक चट्टान या आधारी चट्टान के रूप में डिफाइन कर दिया, ऊपर के तीनों को काखा गा का नाम दे दिया है, ठीक है। तो बात वही है यहाँ पर। तो यहाँ पर अगला सब पॉइंट नोट कर लेना, पांचवा सब पॉइंट यहाँ पे कि इन तीन संस्तरों के नीचे एक चट्टान होती है जिसे जनक चट्टान अथवा आधारी चट्टान कहा जाता है, ठीक है। तो आपने ये यहाँ पर नोट कर लिया। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, अब देखते हैं मृदा का वर्गीकरण, कि मृदा का वर्गीकरण हमने कैसे किया है। आप सभी जानते हैं कि मृदा का निर्माण में जो तमाम कारक हैं, यानी कि तमाम जो वायवीय कारक हैं, जैसे उच्चावच है, जनक सामग्री है, जलवायु है, वनस्पति है, ये सब कहीं ना कहीं जो है टाइम ड्यूरेशन सब कहीं ना कहीं प्रभाव डालते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग मृदा जो है हमारे देश में भिन्न भिन्न जगहों पर भिन्न भिन्न मृदाएं पाई जाती हैं। अगर हम प्राचीन काल की बात करें तो यहाँ पे बताया गया है प्राचीन काल में मृदा जो थी हमने उर्वर यानी जो उपजाऊ होती थी और ऊसर जो अनुर्वर होती थी, ऐसे करके डिफाइन किया था। आगे बढ़े सोलहवीं शताब्दी में इसका रंग जो है हमने डिफाइन जो है इसे डिफाइन करने का तरीका, गठन, रंग, भूमि की ढाल क्या है, मिट्टी में नमी की मात्रा कितनी है, कैसी है, तो इसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे डिफाइन किया। जैसे बलुई हो गई हमारी मिट्टी, मृण्मय हो गई, ठीक है, यानी क्ले टाइप की मिट्टी, पांशु हो गई यहाँ पर या दोमट हो गई। देखिए ये जो मृदा के जो प्रकार बताए गए हैं, ये वाले प्रकार, ये आपको इन्वायरमेंट में पढ़ने को मिलेंगे, यानी ईवीएस में पढ़ने को मिलेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो कण वगैरह आपके कौन कौन से विद्यमान होते हैं यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि मृदा में तमाम तरह के कण भी विद्यमान होते हैं, तो उन कणों का संगठन इन प्रकार की मृदा में पाया जाता है। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता दूं कि मृदा में आपको बजरी के कण भी देखने को मिलेंगे। बजरी क्या होती है, बजरी के बारे में बात करें, ये पाँच मिलीमीटर से अधिक व्यास वाले कण होते हैं। इसके अलावा बजरी के अलावा बारीक बजरी होती है, बारीक बजरी में यहाँ पर दो से लेकर पाँच मिलीमीटर तक के कण आते हैं, ठीक है। मोटी बालू में जो होती है, मोटी बालू में जीरो दशमलव दो जीरो जीरो से लेकर दो मिलीमीटर तक व्यास वाले कण आते हैं, ठीक है। बारीक बालू में जो है जीरो दशमलव जो है जीरो दो जीरो से लेकर जीरो दशमलव दो जीरो तक, जीरो जीरो तक यहाँ पर कण आते हैं। तो ऐसे करके करके ये मृदा बनती है। एंड में आता है एक सिल्ट, वर्ड आपने सुना होगा, सिल्ट या गाद, ठीक है। गाद में जो मृदा के कण होते हैं उनकी माप जो होती है वो जीरो दशमलव जीरो जीरो यहाँ पर आपका दो एम एम से लेकर जीरो दशमलव जीरो जीरो दो एम एम से लेकर जीरो दशमलव जीरो दो जीरो तक होता है सिल्ट का माप, सिल्ट के कणों का माप, ठीक है। इसके अलावा चिकनी मिट्टी जिसे हम क्ले कहते हैं, जिसे मृण्मय यहाँ पे लिखा हुआ है, चिकनी मिट्टी, ठीक है। इसके कण की जो माप होती है वो बहुत कम होती है, जीरो दशमलव जीरो जीरो दो, ठीक है, मिलीमीटर कण का व्यास होता है इसका। तो इसके आधार पर मृदा का मृदा का संयोजन बनता है। ये आपको ईवीएस में सारी चीजें पढ़ने को मिलेंगी। अगर देखिए यहाँ पर जो दोमट मृदा की बात कही गई है, दोमट मृदा में क्या होता है, यहाँ पर 30 से लेकर 50 परसेंट जो होती है वो बालू पाई जाती है दोमट मृदा में, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर 50 परसेंट, तीस से लेकर 50 परसेंट ही यहाँ पर सिल्ट भी पाई जाती है दोमट मृदा में। इसके अलावा 20 परसेंट यहाँ पर इसमें जो होती है चिकनी मिट्टी पाई जाती है, ठीक है, और 15 परसेंट इसमें ह्यूमस पाया जाता है। तो ऐसे करके इसका संगठन तैयार होता है। देखिए दोमट मृदा जो होती है पौधों की वृद्धि के लिए सबसे अच्छी और उपयुक्त मानी जाती है। देखिए ये सब चीज़ें मैं आपके माइंड में इसलिए डिफाइन इसलिए कर दे रहा हूँ क्योंकि आप लोग कहते हैं कि सर आप बहुत सारे जो टॉपिक्स हैं वो छोड़ देते हैं। छोड़ता नहीं हूँ मैं, डिफाइन कर देता हूँ, बस मैं उन्हें लिखवाता नहीं हूँ। लिखवाने का रोल यहाँ पर इसलिए नहीं है क्योंकि हम यहाँ पर जियोग्राफी के अकॉर्डिंग अभी मृदाएं पढ़ रहे हैं। अब हम यहाँ पर जब इन्वायरमेंट में पहुंचेंगे तो इन्वायरमेंट में उनके भौतिक संगठन के आधार पर, यानी उनमें कौन कौन सी चीज़ें मिली हुई हैं उसके आधार पर पढ़ेंगे। और अगर मैं वहाँ से अभी इन्वायरमेंट वाला पोर्शन यहाँ पे लिखवा दूंगा तो जो आपका जियोग्राफी के अकॉर्डिंग मृदा का वर्गीकरण है इसको पढ़ने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर आपके माइंड में चीज़ें बता दी हैं, डिफाइन कर दी हैं। अब आगे बढ़ते हैं कि हमारे यहाँ मृदा का वर्गीकरण कैसे हुआ। जैसा कि आप सभी को पता है, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हमारे यहाँ देश में पहली बार में ही सुधार किया गया, यानी, यानी आपकी जो पहली आपकी जो रखी गई थी पहली पंचवर्षीय योजना की जो नींव रखी गई थी वो इसी बात पर रखी गई थी कि हमें कृषि संसाधनों में विकास करना है, हमें जो कृषि की क्षमता है उसकी वृद्धि करनी है ताकि हम आत्मनिर्भर बन सकें खाद्यान्नों में, ठीक है। तो उसके लिए जरूरी था कि भाई हम जो मृदा हमारे यहाँ मिट्टी ऊसर पड़ी हुई है, बंजर पड़ी हुई है, जिसमें अंग्रेजों की गलत नीतियों की वजह से हमारे यहाँ की मिट्टी की जो बंजर हो गई थी, तो उसको कैसे उपजाऊ बनाया जाए। तो इसके लिए हमने यहाँ पर हमारे यहाँ जो है जो एक संस्थान विकसित किया गया, संस्थान का निर्माण जो है यहाँ पर किया गया, संस्थान की नींव धरी गई, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया है कि सन उन्नीस सौ छप्पन में स्थापित भारत के मृदा सर्वेक्षण विभाग ने, यानी मृदा सर्वेक्षण विभाग की नींव जो थी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में रखी गई।
ठीक है, इसने दामोदर घाटी जैसे कुछ चुने हुए क्षेत्रों में मृदाओं के व्यापक अध्यापन किए। पहला पॉइंट आप यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आईसीएआर यानी कि Indian Council of Agricultural Research, ठीक है, यानी भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के तत्वाधान में राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण ब्यूरो और भूमि उपयोग आयोजन, ठीक है, यानी कि यहाँ पर यहाँ पर आप पहले तो उन्नीस सौ छप्पन में इसके द्वारा किया गया, किसके द्वारा, यानी जो आपकी मृदा सर्वेक्षण विभाग है इस जो बनाया गया था इसके द्वारा दामोदर घाटी का सर्वे किया गया। बाद में जब जो है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के तत्वाधान में यहाँ पे राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण ब्यूरो यानी कि ये ऊपर वाला और भूमि उपयोग आयोजन और एवं संस्थान जो है, तो इनने मिलकर इन्होंने मिलकर, ठीक है, इसका वर्गीकरण पुनः किया है। तो यहाँ पर आप पहले का सेकंड सब पॉइंट लिख लेना यहाँ पर, ठीक है, यानी कि यहाँ पर लिख लेना आप यहाँ तक भूमि उपयोग आयोजन एवं संस्थान ने, ठीक है, भारतीय मृदाओं को इन्होंने क्या किया, भारतीय मृदाओं को उनकी प्रकृति और उनके गुणों के आधार पर वर्गीकृत किया। किस किसने किया है, यानी इन लोगों ने किया है, यानी भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के तत्वाधान में जो आपकी मृदा सर्वेक्षण विभाग है, ठीक है, और भूमि उपयोग आयोजन एवं संस्थान, ठीक है, इन दोनों ने मिलकर इसका फिर वर्गीकरण किया है। अब देखिए ये हमारे यहाँ जो वर्गीकरण की जो पद्धति अपने अपनाई थी इन्होंने, इन्होंने यूएस का जो, जो आपका कृषि विभाग था उसको फॉलो किया था। तो यहाँ पे सब पॉइंट लिख लेना, यह वर्गीकरण संयुक्त राज्य अमेरिका के कृषि विभाग यानी यूएसडीए, ठीक है, मृदा वर्गीकरण पद्धति पर आधारित है, ठीक है, यानी इन्होंने अपने यहाँ जो वर्गीकरण किया मिट्टी का, वो इन्होंने किसकी वर्गीकरण को अपनाया, इन्होंने यूएसए का जो कृषि डिपार्टमेंट था उसके वर्गीकरण को अपनाया था। जैसे इन्होंने नाम भी दिए हैं, इंसेप्टिसोल्स हमारे यहाँ इसकी सबसे ज़्यादा मात्रा है, लगभग चालीस परसेंट क्षेत्र पर है, एंटीसोल्स अट्ठाईस दशमलव जीरो आठ परसेंट पर है, एल्वीसोल्स तेरह दशमलव पाँच पाँच परसेंट पर है, ठीक है। तो ऐसे करके इन्होंने जो है हमारे यहाँ आठ प्रकार की मृदाओं का वर्गीकरण कर दिया, ठीक है, कि हमारे देश में इस तरह से आठ प्रकार की मृदाएं पाई जा रही हैं, ठीक है। तो ये आपने वर्गीकरण जो है यानी कि आप देख पा रहे हैं, ये आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए, अब हम यहाँ पर वन बाई वन करके हम आठ प्रकार की जो मृदाएं हैं हमारी वो देख लेते हैं। सबसे पहले यानी कि जलोढ़ मृदाएं जिन्हें हम इंसेप्टिसोल्स के तहत वर्गीकृत किया गया है जलोढ़ मृदाओं को, तो वो उन्हें देखते हैं। तो पहली हेडिंग आपकी यहाँ पर सब हेडिंग आप डाल लेना इसी में मृदा वर्गीकरण में जलोढ़ मृदाएं। जैसा कि नाम से ही आप समझ पा रहे हैं जलोढ़ का मतलब क्या है कि जल से घिरी हुई, ठीक है, जिनमें जल भरा रहता है, तो उन मृदाओं को क्या कहते हैं, जलोढ़ मृदाएं कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ ये कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, ये मृदाएं जो हैं आपके उत्तरी मैदान में और नदी घाटियों के, ठीक है, विस्तृत भागों में पाई जाती हैं, ठीक है। अगर हम इसके क्षेत्रफल की बात करें तो ये मृदाएं देश के कुल क्षेत्रफल के लगभग, ठीक है, कितने भाग में, चालीस परसेंट भाग को ढके हुए हैं, लगभग चालीस परसेंट भाग को ढके हुए हैं। पहले का सब पॉइंट आप नोट कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये जो मृदाएं जलोढ़ मृदाएं, इनका निर्माण जो हुआ है निक्षेपण की प्रक्रिया के द्वारा हुआ है। निक्षेपण का मतलब क्या होता है कि नदियां जो होती हैं अपने साथ अवसाद बहाकर लाती हैं और उन अवसादों को एक जगह आकर छोड़ देती हैं, यानी कि उन्हें निक्षेपित कर देती हैं। तो ऐसे करके क्या होता है, जलोढ़ मृदा का निर्माण होता है। तो आपने यहाँ पर नोट कर लेना है इसमें, यानी कि पहले का पहला सब पॉइंट और पहले का सेकंड सब पॉइंट यहाँ पे नोट कर लेना यहाँ पर कि ये जो है निक्षेपण मृदाएं हैं जिन्हें नदियों और सरिताओं ने वाहित तथा निक्षेपित किया है।
अगर बात करें कि ये तो आपने अभी आपके उत्तर जो है आपके आपने ऊपर की स्थिति देख ली, उत्तरी मैदान में और नदी घाटियों में मृदाएं देख ली। अगर हम प्रायद्वीपीय भारत में देखें, प्रायद्वीपीय भारत में कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो प्रायद्वीपीय प्रदेश की स्थिति बताई गई है यहाँ पर कि प्रायद्वीपीय प्रदेश में ये पूर्वी तट की नदियाँ जो हैं, जहाँ पर डेल्टा बनाती हैं नदियाँ, तो उन नदियों की घाटियों में पाई जाती हैं। यानी आपने देखा होगा कि जो अधिकतर प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ क्या क्या हैं, पश्चिम से उद्गम है उनका और पूर्व में जाकर समुद्र में मिल जाती हैं। समुद्र में मिलने से पहले वो क्या करती हैं, एक डेल्टा का निर्माण करती हैं, यानी जो तमाम वितरकाओं में बट जाती हैं और ऐसे करके वहाँ पर क्या होता है, एक डेल्टा का निर्माण होता है, ठीक है। तो उस डेल्टा के मुहाने पर यहाँ बताया गया क्या है, जलोढ़ मृदाएं पाई जाती हैं। तो यहाँ पर आपने पहले का थर्ड सब पॉइंट नोट कर लिया होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर वही बताया गया है कि इनका गठन किस प्रकार से हुआ है। जो मैंने अभी दोमट मिट्टी का जिक्र किया था तो उसी की बात कही गई है, बलुई दोमट मिट्टी, यानी यानी दोमट मिट्टी का मैंने अभी संगठन आपको बताया था, कितना कितना इसमें मात्रा पाई जा रही है, सिल्ट की कितनी मात्रा है, बालू की कितनी मात्रा है, तो वो अभी मैंने बताई थी, ह्यूमस की कितनी मात्रा है, तो वही मात्रा आप देखिए, चाहे आप लिख लेना, यानी कि आप दोमट के लिए मात्रा लिख लेना। देखिए मैं लिखवा दे रहा हूँ, साधारणतः दोमट दोमट मिट्टी में कितनी कितनी मात्रा पाई जाती है, ठीक है, तो वो आप लिख लेना यहाँ पर दोमट मिट्टी के बारे में नोट करके। 30 से 50 परसेंट क्या पाया जाता है इसमें, ये पाई जाती है बालू, 30 से 50 परसेंट परसेंट यहाँ पर बालू पाई जाती है। इसके अलावा 30 से 50 परसेंट गाद या सिल्ट, ठीक है, ये ये है गाद या सिल्ट बोल सकते हैं इसे, गाद पाई जाती है। और यहाँ पर इससे यहाँ पर गाद मिल गई। अब 20 परसेंट यहाँ पर जो है वो कम चिकनी मिट्टी, ठीक है, यानी कि गाद के अलावा एक चिकनी मिट्टी भी आपने देखी, कम चिकनी मिट्टी ये पाई जाती है इसमें, ठीक है, कम चिकनी मिट्टी लिख लेना आप। और यहाँ पर जो 15 परसेंट के लगभग जो है वो ह्यूमस पाया जाता है। तो इनका संगठन आप ये लिख लेना, ठीक है, तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि बार बार ये वर्ड आएगा और अक्सर अगर आप कंफ्यूज होंगे तो काम नहीं चलेगा। एक जगह आप नोट करके आप दोमट और बलुई या दोमट के रूप में लिख लेंगे इसे, तो आप समझ में आ जाएगा इसमें इतनी इतनी मात्रा में ये तत्व विद्यमान होते हैं दोमट में, ठीक है, तो आपको समझ में जल्दी आ जाएगा। तो आपने ये लिख लिया होगा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर वही सेकंड पॉइंट अब आप नोट करेंगे यहाँ पर सेकंड पॉइंट कि इसके गठन में बलुई दोमट से चिकनी मिट्टी की प्रकृति की पाई जाती है, ठीक है, यानी बलुई दोमट में जो चिकनी मिट्टी की प्रकृति होती है वो भी इसमें पाई जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर इनमें अगर तत्वों, खनिज तत्वों की बात करें तो इनमें पोटास की मात्रा अधिक होती है, आपकी पोटास जो है इसकी मात्रा अधिक होती है। वहीं फास्फोरस जो है इसकी मात्रा यहाँ पर कम पाई जाती है, यानी इनमें आप किसकी मात्रा अधिक मिलेगी आपको, पोटास की मात्रा यहाँ पर अधिक मिल रही है और फास्फोरस की मात्रा यहाँ पर कम पाई जाती है, ये आपने नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपने गंगा के मैदान में जब आपने देखा था कि भाई किस तरह से हमने डिवाइड किया गंगा के मैदान को, ये आपने पढ़ा था, ठीक है, तो यहाँ पर वही बात कही गई है कि गंगा के ऊपरी और मध्यवर्ती मैदान में खादर और बांगर नाम की दो भिन्न मृदाएं विकसित हुई हैं। वो दोनों भिन्न मृदाएं जो हैं जलोढ़ मृदा का ही रूप हैं। वास्तव में वो दोनों मृदाएं जो हैं वो जलोढ़ मृदा का ही रूप हैं।
देखिए, आपने पढ़ा था वहाँ पर, जब गंगा की हमने बात कही थी वहाँ पर, तो आपने देखा था वहाँ पर कि वहाँ पर आपने भावर, तराई, खादर, बांगर, इन सब के बारे में पढ़ा था। तो ऊपर के तो हमारे लिए यहाँ पे मतलब कि है नहीं, भावर और तराई का मतलब कोई है ही नहीं यहाँ पर। हम यहाँ पे खादर और बांगर वाली जो मृदा है उसके बारे में बात कर रहे हैं। ये दोनों मृदाएं जो हैं यहाँ पर, खादर और बांगर प्रदेश की मृदाएं जो होती हैं वो जलोढ़ मृदाएं होती हैं, जलोढ़ प्रकृति की होती हैं, तो उनकी बात यहाँ पर कही गई है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर खादर मृदा की बात करें यहाँ पर, तो खादर जो है प्रतिवर्ष बाढ़ों द्वारा निक्षेपित होने वाली ये नया जलोढ़क है। नया जलोढ़क का मतलब ये है कि भाई खादर प्रदेश में प्रतिवर्ष जो है बाढ़ आती रहती है, ठीक है। तो प्रतिवर्ष बाढ़ आने की वजह से खादर प्रदेश में हर बार नई मृदा की परत चढ़ जाती है, नई जलोढ़ मृदा की परत चढ़ जाती है। तो वो बात यहाँ पर लिखी हुई है। तो थर्ड का पहला सब पॉइंट लिख लेना कि खादर प्रतिवर्ष बाढ़ों के द्वारा निक्षेपित होने वाला नया जलोढ़क है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इसमें। अब देखिए सेकंड सब पॉइंट अगर बांगर की बात करें यहाँ पर थर्ड का सेकंड सब पॉइंट बांगर है। बांगर को पुराना जलोढ़क कह-, जलोढ़क कहते हैं, यानी इसका मतलब ये है इसका जमाव जो है बाढ़कृत मैदानों से दूर होता है, यानी आपकी खादर पहले खादर पड़ जाता है, फिर उसके बाद क्या आता है, उसके बाद बांगर आता है। यानी अक्सर जब जो नदी के किनारे वो बाढ़ आती है तो बाढ़ की वजह से खादर प्रदेश में तो अच्छी खासी नई मृदा, नई जलोढ़ प्रकृति की मृदा चढ़ जाती है, जबकि बांगर प्रदेश जो होता है वो दूर होता है और दूर होने की वजह से यहाँ पर नई मृदा नहीं चढ़ पाती है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर इसे पुराना जलोढ़क बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ लिख लेना बांगर जो है ये पुराना जलोढ़क होता है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए अगर इन दोनों प्रदेशों की बात की जाए तो इन दोनों प्रदेशों में यहाँ पर जो मृदा में कंकड़ पाए जाते हैं, तो कंकड़ों को यहाँ पर इन्हें कैल्शियमी संग्रथन बोलते हैं, कैल्शियम की ग्रंथियां बोलते हैं, ठीक है। खादर और बांगर मृदाओं में कैल्शियमी संग्रंथन यानी ग्रंथियां अर्थात कंकड़ पाए जाते हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पर नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो जलोढ़ मृदाएं हैं, जलोढ़ मृदाओं की प्रकृति के बारे में बात कही गई है, इनकी प्रकृति कैसी कैसी रहती है। दोमट प्रकृति तो आप जान गए, मृणमय का, मृणमय, मृणमय का मतलब होता है क्ले, ठीक है। क्ले या चिकनी मिट्टी जिन्हें हम बोलते हैं क्ले, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा मुल्तानी मिट्टी को गलाने पर एकदम चिकनी चिकनी हो जाती है, चीका टाइप मिट्टी जो होती है, तो वो मृणमय बोला जाता है उसे। सॉफ्ट, इसे सॉफ्ट भी के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। ये मृणमय का मतलब सॉफ्ट के रूप में भी इसे जाना जाता है, यानी जब गीली हो जाती है सॉफ्ट हो जाती है, ठीक है। यानी मृणमय का अर्थ तमाम अर्थों में यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पर सॉफ्ट भी इसे कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगला पॉइंट आप नोट करेंगे, चौथा पॉइंट, कि गंगा के मैदान और ब्रह्मपुत्र घाटी में ये मृदाएं अधिक दोमटी यानी दोमट और मृणमय हैं, मृणमय हैं, ठीक है। और अगर बात करें तो पश्चिम से पूर्व इनमें बालू के कण जो हैं वो कम होते चले जाते हैं, यानी पश्चिम से पूर्व की ओर इनमें बालू की मात्रा घटती जाती है, ये लिख लेना है इसमें। अब देखिए इनके रंग की बात कही गई है। अगर जलोढ़ मृदाओं का रंग देखें तो इनका रंग जो है वो धूसर प्रकृति का होता है, हल्के धूसर स्लेटी रंग, ठीक है, धूसर धूसर प्रकृति का होता है। तो यहाँ पर जलोढ़ मृदाओं का रंग जो है हल्के धूसर से राख धूसर जैसा होता है, ये लिख लेना आप, ठीक है। और जो इनका जो रंग है वो के निक्षेपण की गहराई, इनके निर्माण में लगने वाली समयावधि, इन सब पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर आप लिख लेना जो कि निक्षेपण की गहराई, इनके गठन और निर्माण में लगने वाली समय समयावधि पर निर्भर करता है। यानी इनका रंग जो है, इनकी निक्षेपण की गहराई कितनी है, इनका गठन किस प्रकार से हुआ है और निर्माण में कितना समय लग रहा है, इस पर डिपेंड करता है। ठीक है, देखिए यहाँ पर चूंकि जलोढ़ मृदाओं की संख्या जो है, जलोढ़ मृदाओं का प्रतिशत हमारे देश में सबसे ज़्यादा है, तो यहाँ पर ये गहन कृषि इस पर सबसे ज़्यादा की जाती है। ठीक है, यानी यहाँ पर गहन कृषि का मतलब ये होता है कि वहाँ यहाँ पर अच्छी खासी फसलें उगाई जाती हैं, जिससे हमारे देश में जो खाद्यान्न की जो किल्लत दूर होती है। तो गहन कृषि यहाँ पर की जाती है। देखिए अब यहाँ पर अगली मिट्टी का प्रकार है, यानी कि आपकी सेकंड नंबर की जो मिट्टी है ये है काली मिट्टी, यानी काली मृदाएं। और काली मृदा या रेगुर मृदा इसके नाम से फेमस है ये। देखिए इसकी विशेषता क्या है, ये आपके जो है दक्कन का पठार है, जिसे हम दक्कन ट्रैप बोलते हैं, वहाँ पर पाई जाती है। और आप सभी को पता होगा कि जो दक्कन ट्रैप का निर्माण जो हुआ है वो लावा पदार्थों से हुआ है, यानी कि यहाँ पर जो बेसाल्ट चट्टानें जिन्हें हम बोलते हैं, यानी कि लावा से निर्मित चट्टानें जो होती हैं, बेसाल्ट चट्टानें जिन्हें हम कहते हैं, उनसे इस जगह का निर्माण हुआ दक्कन ट्रैप का। ठीक है, तो बेसाल्ट चट्टानों की वजह से यहाँ पर इस मिट्टी का रंग काला है, यानी बेसाल्ट चट्टानों में तत्व पाए जाते हैं, उसकी वजह से इस मिट्टी का रंग काला है। तो बेसाल्ट चट्टानों में कौन कौन से तत्व यहाँ पे पाए जाते हैं जिसकी वजह से इस मिट्टी का रंग काला है, वो भी मैं बता दे रहा हूँ। देखिए इसमें पहला तत्व तो पाया जाता है आपका ह्यूमस, ठीक है, यानी आपका पहला तत्व यहाँ पे ह्यूमस पाया जाता है। दूसरा यहाँ पर जो इसमें पाया जाता है वो है एल्यूमिनियम, ठीक है, ए एल लिख दे रहा हूँ केवल मैं। थर्ड यहाँ पे पाया जाता है जो तीसरा तत्व यहाँ पर जो मिलने वाला है वो जो आयरन है आपका, यानी लोहा है, लोहे का एक ऑक्साइड है यहाँ पर, जिसका नाम है यहाँ पर, वो मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, लोहे का टाइटेनीफेरस मैग्नेटाइट, टाइटेनीफेरस मैग्नेटाइट करके है, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे टाइटेनीफेरस मैग्नेटाइट करके ये है। तो इसकी वजह से इसका रंग जो है यहाँ पर काला होता है। ये देखिए, ये पूछा जाता है अक्सर, ये इन जो कंपोजिशन है इसका यौगिकों का कि किसकी वजह से इस मिट्टी का रंग काला है, तो ये पूछा जाता है। ठीक है, यानी टाइटेनीफेरस मैग्नेटाइट, यहाँ पे ह्यूमस, एल्यूमिनियम और लोहे का टाइटेनीफेरस मैग्नेटाइट यौगिक की उपस्थिति के कारण इस मिट्टी का रंग काला होता है। ठीक है, ये पूछा जाता है, ये बेसाल्ट चट्टानों में पाए जाते हैं वाले तत्व, तो वो मैंने यहाँ पर आपको बता दिए हैं। अब चलिए अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, इसमें आप नोट डाउन करते जाएंगे। देखिए ये तो चीज़ें आप नोट कर ली होंगी कि किस वजह से काली होती है, अपनी भाषा में आप नोट कर लेना इसे। ठीक है, अब देखिए कहाँ कहाँ पाई जाती हैं मृदाएँ, तो मैंने जैसा कि आप सभी को बताया दक्कन ट्रैप जो आपका खास करके महाराष्ट्र वाला रीजन है वो दक्कन ट्रैप बोला जाता है आपका। तो यहाँ पर यहाँ पर नोट कर लेना, ये मृदाएँ जो हैं ये दक्कन के पठार, ठीक है, इसके अधिकतर भाग में, इसके अलावा जो है कुछ भाग इसका जो है गुजरात में आ जाता है, आंध्र प्रदेश में आ जाता है और तमिलनाडु के कुछ भाग भी इसमें शामिल हैं। अब देखिए यहाँ पर इसके अलावा ये मृदाएँ जो पाई जाती हैं, अगर देखा जाए तो जो गोदावरी और कृष्णा नदियों का उद्गम स्थल है, ऊपरी भाग जिन्हें हम बोलते हैं, तो वहाँ पर भी थोड़ी सी काली मिट्टी पाई जाती है। तो यहाँ पर इसमें पहले का सब पॉइंट आप लिख लेना, पहले का पहला सब पॉइंट करके कि गोदावरी और कृष्णा नदियों के ऊपरी भागों में, यानी ऊपरी भागों भागों में भी, ठीक है, या ऊपरी भाग भी शामिल है। अब देखिए इस मिट्टी को मैंने बताया था क्या कहा जाता है, इस मिट्टी को कहा जाता है आपका कपास वाली काली मिट्टी, यानी रेगर मिट्टी, रेगुर मिट्टी या फिर कपास वाली काली मिट्टी भी कहा जाता है, क्योंकि ये कपास की खेती के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त होती है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए इनकी जो यानी कि विशेषताएं यहाँ पर ये क्या है, क्या है, यानी कि इनकी जो कौन-कौन सी विशेषताएं क्या हैं ये आप यहाँ पर जानेंगे। सेकंड पॉइंट में यहाँ पे कहा गया है कि ये मृदाएं जो हैं मृण्मय यानी क्ले टाइप की गहरी होती हैं और अपारगम्य होती हैं। पारगम्य अपारगम्य आप साइंस पढ़ी है तो आप जानते होंगे, ठीक है, पारगम्य झिल्ली और अपारगम्य झिल्ली, ठीक है। नहीं, पारगम्य का मतलब क्या होता है कि ऐसी झिल्ली जिससे जो तरल है उसका आवाजाही हो जाए, तरल जो है पार हो जाए, वो पारगम्य कहलाती है, और ऐसी झिल्ली से तरल जो है आर पार ना हो पाए वो अपारगम्य कहलाती है, ठीक है। तो ये आप पढ़ चुके हैं, साइंस में आपने पढ़ा होगा पारगम्य और अपारगम्य के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसकी बात कही जाए यहाँ पर, तो ये मृदाएं कैसी होती हैं, यहाँ लिख लेना, ये मृदाएं मृण्मय, गहरी और अपारगम्य होती हैं, ठीक है। ये पता है इनकी विशेषता ये है कि भाई ये गीली होने पर जो है ये फूल जाती हैं और फूल कर बहुत चिपचिपी हो जाती हैं, और वैसे ही जब सूख जाती हैं तो इनमें आपने देखा होगा टीवी वगैरह में सीन्स वगैरह दिखाते हैं, टीवी वगैरह में खास करके, तो वही यही सीन दिखाए जाते हैं। इनमें देखते होंगे किसान खेतों में बैठे होते हैं और बड़ी बड़ी चौड़ी चौड़ी दरारें टाइप दिखाई जाती हैं, आप देख पा रहे होंगे सीन, ठीक है। तो यही काली मिट्टी वाले खेत होते हैं, इनमें चौड़ी चौड़ी दरारें पड़ जाती हैं। तो यहाँ पर आप इसमें लिख लेना, इसी में देखिए सेकंड का पहला सब पॉइंट आपने नोट कर लिया होगा, सेकंड का सेकंड सब पॉइंट लिखेंगे आप कि शुष्क ऋतु में इन मृदाओं में चौड़ी चौड़ी दरारें पड़ जाती हैं। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर इनकी जो विशेषता है ये मान यानी यानी अपारगम्य प्रवृत्ति की, अपारगम्य का मतलब ये है कि जल बहुत जल्दी इनमें आर पार नहीं हो पाता है, यानी जल यहाँ पर मान लीजिए एक बार इनमें इकट्ठा हो गया इस मिट्टी में तो वो बहुत जल्दी नीचे की तरफ नहीं पहुँच पाएगा, धरातल में नहीं पहुँच पाएगा, टाइम लगेगा उसमें, अपारगम्य है, ठीक है, इतनी जल्दी नहीं पहुँच पाएगा। तो यही बात यहाँ पे कही गई है यहाँ पर कि भाई नमी के धीमे अवशोषण और नमी के क्षय की इस विशेषता के कारण काली मृदा में एक लंबी अवधि तक नमी बनी रहती है। क्योंकि नमी पहली बात बनी क्यों रहती है, बनी इसलिए रहती है कि भाई ये पारगम्य नहीं है। पारगम्य मिट्टी जो होती है कि आपने जल यहाँ पे भरा, पता चला कि अगले दिन तक धरती के निचले स्तरों तक पहुँच गया जल, लेकिन यहाँ पर काफ़ी टाइम तक रुका रहता है, तो इस वजह से यहाँ पर लंबे समय तक नमी इसमें बनी रहती है। तो यहाँ पर आप इसी में नोट कर लेना सेकंड का थर्ड सब पॉइंट कि नमी के धीमे अवशोषण और नमी के क्षय की इस विशेषता के कारण काली मृदा में एक लंबी अवधि तक नमी बनी रहती है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। अब देखिए रासायनिक दृष्टि से यहाँ पे संयोजन जो बताया गया था मैंने, वही संयोजन आप लिख लेना। देखिए इसमें रासायनिक दृष्टि से यहाँ पे बताया गया है, वैसे वैसे मैं आपको ऊपर ऑलरेडी लिखवा चुका हूँ मेनली इनका रंग काला क्यों होता है उसकी विशेषता लिखवा चुका हूँ, क्योंकि वो तत्व पूछा जाता है, क्योंकि लोहे का वो टाइटेनिफेरस मैग्नेटाइट तत्व है वो पूछा जाता है कि काली मिट्टी में किसकी दिखता है की वजह से इसका रंग काला होता है, टाइटेनिफेरस मैग्नेटाइट की वजह से काला होता है। ये पूछा गया है एग्जाम में, इसलिए मैंने लिखवाया है यहाँ पर। लेकिन फिर भी आप ये वाला जो यहाँ पर एनसीईआरटी में दिया है इसे लिख लीजिए। तो यहाँ पर रासायनिक दृष्टि से ये इन मृदाओं में चूने, लौह, मैग्नीशिया तथा एल्यूमिनिया के तत्व काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर इसमें जो है पोटास की भी मात्रा पाई जाती है, लेकिन इनमें फॉस्फोरस, ठीक है, नाइट्रोजन और जैव पदार्थ यानी ह्यूमस की कमी होती है। जैव पदार्थ इनमें कम मात्रा में पाए जाते हैं। तो ये आपने इनकी विशेषताएं काली मृदाओं की लिख ली होंगी। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर काली मृदा के बाद अगली जो मिट्टी आपकी जो आती है, ये मिट्टी आती है आपकी लाल और पीली मृदाएं, यानी आपकी थर्ड मिट्टी जो है, तीसरी वाली मिट्टी की हेडिंग आप डालेंगे यहाँ पर, ये डालेंगे लाल और पीली मृदाएं। लाल मृदाएं क्यों कहते हैं और भाई पीली मृदाएं क्यों कहते हैं वो भी देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगर बात कही जाए लाल और पीली मृदाओं के बारे में तो ये भारत की दूसरी प्रमुख मृदा बोली जाती है। इनके बारे में देखिए कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फैक्ट के तौर पर मैं बता दे रहा हूँ, कुछ किताबें जो हैं जिनमें प्रश्न पूछे गए हैं आए हैं तो उनके तौर पर बता दे रहा हूँ। यह भारत की दूसरी प्रमुख मृदा है। इसका विकास जो है दक्कन पठार के पूर्वी और दक्षिणी भाग में यहाँ पर कम वर्षा होती है, ठीक है, तो उन क्षेत्रों में इसका विकास हुआ है। और यहाँ पर इसके लिए जो मेनली चट्टान जिम्मेदार है वो आग्नेय चट्टानें जिम्मेदार हैं, ठीक है, यानी यहाँ पर जो मेनली चट्टानें इसके लिए जिम्मेदार हैं आग्नेय चट्टानें, जिनमें ग्रेनाइट और नीस पाई जाती है, ग्रेनाइट की और नीस की उपस्थिति पाई जाती है, वो चट्टानें इनके लिए जिम्मेदार हैं। तो कुछ चीज़ें जो होती हैं मैं यहाँ पर बता भी देता हूँ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तौर पर। और यहाँ पर ये पहला पॉइंट आप नोट कर लेना है, यही वाला कि भारत की दूसरी प्रमुख मृदा है, इसका विकास दक्कन के पठार के पूर्वी और दक्षिणी भाग में कम वर्षा वाले उन क्षेत्रों में हुआ है, ठीक है, यानी कम वर्षा वाले उन क्षेत्रों में हुआ है जहां रवेदार आग्नेय चट्टानें पाई जाती हैं। आग्नेय यानी कि ब्रैकेट में ग्रेनाइट और नीस वाली चट्टानें पाई जाती हैं। इसके अतिरिक्त ये कहाँ कहाँ पाई जाती है वो भी बता दे रहे हैं यहाँ पर, आप इसी में सब पॉइंट लिख लेना आप। इसके अतिरिक्त यहाँ पर आप लिख लेना, इसके अतिरिक्त ये पश्चिमी घाट के गिरिपाद, यानी कि इसमें लिख लेना इसके अतिरिक्त पश्चिमी घाट के गिरिपाद क्षेत्रों, गिरिपाद क्षेत्रों कॉमा यहाँ पर ओडिशा और छत्तीसगढ़ के कुछ भागों और मध्य गंगा के मैदान के दक्षिणी भागों में ये पाई जाती है। आपने पहले का सब पॉइंट आपने लिख लिया होगा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, यहाँ पर देखिए यहाँ पर इस मृदा का लाल रंग क्यों होता है वो भी जान लेते हैं कि भाई ये मृदा जो है यानी मिट्टी जो है इसका रंग लाल क्यों होता है। लाल होने का रीज़न हमें पता होना चाहिए। देखिए इस मिट्टी का लाल रंग होने का रीज़न ये है कि यहाँ पर रवेदार और कायांतरित चट्टानों में लोहे के व्यापक विसरण के कारण ये होता है।
यानी इस मृदा का लाल रंग जो है वो रबेदार और कायांतरित चट्टान है, इनमें लोहे के व्यापक विसरण जो होता है, तो विसरण की वजह से यहाँ पर क्या होता है कि इस मृदा का रंग जो है लाल होता है। और यहाँ पर इसमें जब जिस मृदा में जो इस मिट्टी में जब जल का भराव हो जाता है, जल यानी कि भर जाता है, तो इस वजह से पीली पीली दिखाई देती है। तो यहाँ पे कहा गया है जल योजित होने के कारण यह पीली दिखाई पड़ती है। सेकंड का सब पॉइंट नोट कर लेना। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसकी विशेषता एक बात यह है कि भाई ये जो महीन कणों वाली जो इनकी जो लाल या पीली मिट्टी होती है वो उर्वर प्रकृति की होती है, वहीं जो मोटे कणों वाली जो उच्च भूमियाँ इनकी बोली जाती हैं वो अनुर्वर होती हैं। तो थर्ड पॉइंट में आप यहाँ पर लिख लेना थर्ड पॉइंट कि महीन कणों वाली लाल और पीली मृदाएं, ठीक है, ये कैसी होती हैं, ये सामान्यतः उर्वर होती हैं, जबकि मोटे कणों वाली उच्च भूमियों की मृदाएं अनुर्वर होती हैं। यानी कि जब इनके विपरीत क्या होता है कि भाई मोटे कणों वाली जो इनकी मृदाएं हैं लाल पीली, तो वो कैसी हैं, वो अनुर्वर होती हैं। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए इसमें कौन कौन से तत्व विद्यमान होते हैं वो भी हम देखेंगे। चौथा पॉइंट, इसमें देखो सामान्यतः नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी ये होती है, यानी इन चीज़ों की कमी होती है। और लाल रंग क्यों है वो मैंने बता दिया, लाल रंग रवेदार और कायांतरित चट्टों में चट्टानों में लोहे का जो विसरण होता है इसकी वजह से इनकी यहाँ पर अधिकता होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, इसमें कुछ अगला पॉइंट भी आपको लिखवा दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पर हम कौन कौन सी फसलें इनमें कर सकते हैं। देखिए लाल मृदा की जो ऊंची भूमियाँ हैं, ऊंची भूमियों का मतलब क्या है, जहाँ पर मोटे मोटे कण हैं, ठीक है, मिट्टी के मोटे मोटे कण हैं। जैसे मिट्टी मैंने बताया था, मिट्टी का संगठन बताया था, मिट्टी में जो बालू वगैरह होती है, बजरी वगैरह होती है, क्ले यानी चिकनी मिट्टी भी मिली होती है, बहुत सारी चीज़ें मिली होती हैं बालू में। तो मैंने उसके बारे में कल यानी उसके बारे में आपको बताया भी था इससे पहले। अब देखिए यहाँ पर वही बात कही गई है, इसकी जो लाल मृदा की जो उच्च भूमियाँ हैं जहाँ पर मोटे मोटे कण पाए जाते हैं, अनुर्वर प्रकृति की भूमियाँ जो हैं वहाँ पर किस किस की खेती की जाती है। देखिए अनुर्वर जो भूमियाँ हैं उनमें मुख्यतः यहाँ पर बाजरा, ठीक है, बाजरा आप जानते होंगे इसके लिए कम पानी की जरूरत पड़ती है, मूंगफली इसके लिए भी कम पानी की जरूरत पड़ती है, बाजरा, मूंगफली और आलू, ये आप देख लेना लाल मृदा की ऊंची भूमियों पर बाजरा, मूंगफली और आलू, ठीक है, की खेती, जबकि इसकी निम्न भूमियों पर चावल, रागी, चावल, रागी जानते हैं रागी आप लोग, और तंबाकू तथा सब्जियों आदि की खेती की जाती है, ठीक है। ये आप पांचवा पॉइंट इसमें नोट कर लेना। आगे बढ़ते हैं। देखिए आपने यहाँ पर यहाँ पर ये वाली मिट्टी है, ये भी कवर कर ली। अब आगे बढ़ने पर अगली मिट्टी की जो है आपकी, यानी कि आपकी चौथी मिट्टी जो है, ये है लेटेराइट मृदा। लेटेराइट का मतलब ही यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, लेटर, लेटर के मतलब होता है बाद में, ठीक है। लेटर इसका शाब्दिक अर्थ, यानी कि वैसे अगर लेटेराइट का, सॉरी लेटर में वो अंग्रेजी वाला लेटर ले गया, लेकिन लेटर का अर्थ यहाँ पे शाब्दिक अर्थ ईंट होता है लैटिन भाषा में। तो यहाँ पर आप नोट कर लेना कि लेटेराइट एक लैटिन शब्द है, लेटर से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ यहाँ पर ईंट होता है।
ठीक है, अब देखिए इनका विकास कहाँ पर हुआ है लेटेराइट मृदाओं का। देखिए इन मृदाओं का जो ये मृदाएं हैं ये उच्च तापमान और भारी वर्षा के क्षेत्रों में विकसित होती हैं। पहली बात ये जान लीजिए कि हाई टेम्परेचर, यानी यहाँ पर आप समझ सकते हैं उष्णकटिबंध के आसपास के क्षेत्रों में जहाँ पर हाई टेम्परेचर रहता है, वर्षा भी अच्छी खासी होती है, तो वहाँ पर ये मृदाएं पाई जाती हैं। अब देखिए यहाँ पर अगली बात यहाँ पे कही गई है अगले सब पॉइंट में कि भाई इसमें किस किस वजह से यहाँ पर इनमें जो है जो यौगिक यानी इनके जो यहाँ पर पाए जाने वाले तत्व हैं वो कम हो जाते हैं। वो बात कही गई यहाँ पे निच्छालन वर्ड आया है कि ये मृदाएं उष्णकटिबंधीय वर्षा के कारण हुए तीव्र निच्छालन का परिणाम है। निच्छालन का मतलब ये होता है कि जब किस कहीं पर तीव्र वर्षा होती है तो उसकी ऊपरी परत में मौजूद मौजूद तत्व जो होते हैं वो वहाँ से हट जाते हैं, या फिर वहाँ से हटने के उपरांत कहीं बिखर जाते हैं, या फिर निचले संस्तरों में चले जाते हैं। तो इसे निच्छालन कहना कहते हैं। ठीक है, निच्छालन बोलते हैं इसे, यानी कि जो मूल जो आपकी परत है, संस्तर ए वाली परत है, वहाँ से तत्व जो है ये सब हट जाते हैं। ठीक है, तो उसके उपरांत ये मृदा जो है इसका निर्माण हो जाता है। तो वही बात यहाँ पर लिखी गई है। तो यहाँ पर इसमें आप नोट कर लेना, देखिए जैसे कि मैं लिखवाता जा रहा हूँ यहाँ पर अपनी भाषा में, तो यहाँ पर पहले का third sub point note, sorry third क्यों आएगा, सेकंड सब पॉइंट आएगा कि अधिक वर्षा के कारण, यानी अधिक वर्षा के कारण जल के साथ चूना और सिलिका का निच्छालन हो जाता है, निच्छालन हो जाता है तथा लोहे के ऑक्साइड और एल्यूमिनियम के यौगिक से भरपूर मृदाएं शेष रह जाती हैं। फिर से रिपीट कर रहा हूं, देखिए अधिक वर्षा जब होती है तो जल के साथ क्या होता है, चूना और सिलिका, यानी इसकी ऊपरी परत जो है संस्तर ए वाली, वो कहीं ना कहीं बह जाती है, कट जाती है, ठीक है, या फिर वो कट कट कर बह जाती है, निच्छालित हो जाती है। इसके उपरांत क्या क्या बच जाता है, लोहे के ऑक्साइड और एल्यूमिनियम के यौगिक के भरपूर मृदाएं शेष रह जाती हैं। ठीक है, तो इसलिए इन्हें लेटेराइट मृदा की संज्ञा दी जाती है। तो ये बात ठीक है, यौगिक से भरपूर मृदाएं शेष रह जाती हैं। तो आपने पहले का सेकंड सब पॉइंट नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं, इनमें कौन कौन से जहाँ पर जो है प्रमुख तत्व पाए जाते हैं या कमी पाई जाती है वो भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर इन मृदाओं में जैव पदार्थ जो है ह्यूमस है, नाइट्रोजन, फॉस्फेट और कैल्शियम की कमी होती है। सेकंड पॉइंट आपने नोट कर लिया होगा। और लेकिन यहाँ पर लौह ऑक्साइड और पोटास की अधिकता होती है, लौह ऑक्साइड और पोटास की अधिकता होती है। इसलिए अगर हम यहाँ पर देखें, यानी परिणाम स्वरूप क्या है कि भाई ये फसलों के लिए उपजाऊ नहीं होती हैं। यानी कि आप लिख लेना कि परिणाम स्वरूप, इसमें लिख लेना पूरा कि परिणाम यहाँ पे, सॉरी ये वाली लाइन मत लिखना, लेटराइट जो है मृदाएं कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है, या फिर या यही लिख लेना परिणाम स्वरूप लेटराइट मृदाएं कृषि के लिए उपयोग पर्याप्त नहीं होती हैं। ठीक है, इसी में लिख लेना आप। देखिए इन्हें अगर हम कृषि के लिए उपयुक्त बनाना चाहते हैं तो इनमें हमें भारी मात्रा में खाद डालनी पड़ती है, उर्वरक बहुत डालना पड़ता है, इसलिए हमारी खेती की लागत बढ़ जाती है। तो यहाँ पर यही बात यहाँ पर बताई गई है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए ये मृदाएं कहाँ कहाँ पाई जाती हैं ये भी हम देख लेते हैं। ये मृदाएं जो आपके जो हैं, थर्ड पॉइंट आप नोट करेंगे, ये तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल में काजू जैसे वृक्षों वाली फसलों की खेती के लिए ये मृदाएं अधिक उपयुक्त हैं। इसके अलावा मकान बनाने के लिए जो आपकी मिट्टी से ईंटें बनाई जाती हैं तो उसमें भी इस मृदा का अच्छा खासा प्रयोग होता है। तो आप लिख लेना, यहाँ पर आप लिख लेना कि मकान बनाने के लिए लेटराइट मृदाओं का प्रयोग, ठीक है, ईंटें बनाने में किया जाता है। इसके अलावा लेटराइट मृदाएं कहाँ कहाँ पाई जाती हैं वो भी बताया गया है यहाँ पर। चौथा पॉइंट लिख लेना कि ये मृदाएं सामान्यतः कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और असम की पहाड़ी क्षेत्रों में ये पाई जाती हैं। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर केवल काजू का जिक्र किया गया है, इसके अलावा कुछ चीज़ें और उगती हैं इसमें, वो भी मैं बता दे रहा हूँ कौन कौन सी चीज़ें उगती हैं। तो इन्हें आप चाहें तो पांचवा सब पॉइंट करके लिख लेना कि इस मिट्टी में मुख्यतः देखिए यहाँ पे कौन कौन सा उगता है, चाय उगती है, चाय की खेती होती है, कहवा की खेती होती है, चाय की होती है, कहवा की होती है, रबड़ का उत्पादन भी इसमें होता है, रबड़ की खेती भी यहाँ पे की जाती है। इसके अलावा सिनकोना, ठीक है, सिनकोना आप जानते हैं, सिनकोना के बारे में आप पढ़ चुके हैं। इसके अलावा सिनकोना के अलावा यहाँ पे काजू आप ऊपर लिख चुके हैं, मोटे अनाज और मसाले की खेती इसमें की जाती है। लिख लेना, इस मिट्टी में मुख्यतः चाय, कहवा, रबड़, सिनकोना, काजू, मोटे अनाज और मसालों की खेती की जाती है। तो ऐसे करके आपकी ये चौथी मृदा जो है यानी कि लेटेराइट मृदा, ये कंप्लीट हो जाती है। अगली मृदा जो हो यहाँ पर आप देखेंगे ये आपकी पांचवी मृदा है, ये शुष्क मृदाएं हैं। जैसा कि नाम से ही यहाँ पे आपको प्रतीत हो रहा है कि भाई शुष्क का मतलब हो गया इनमें नमी की मात्रा कमी हो, कम होगी, ठीक है, नमी इसमें कम होगी। अब देखिए अगर इनकी संरचना के हिसाब से इन्हें देखें, इनकी संरचना के हिसाब से तो संरचना के हिसाब से ये बलुई, ठीक है, और प्रकृति से ये लवणी होती है। यानी आप पहला पॉइंट लिख लेना, सामान्यतः संरचना से ये बलुई टाइप की, बालू जैसी दिखने में, और प्रकृति कैसी है लवण, यानी कि लवण की मात्रा इनमें ज़्यादा पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसमें कहा गया है, यानी कि यहाँ पर इसमें कहा गया है, अगला पॉइंट नोट करेंगे इसमें कि यहाँ पर सब पॉइंट नोट करेंगे पहले का, शुष्क जलवायु, हाई टेम्परेचर यानी उच्च तापमान और तीव्र गति से वाष्पीकरण के कारण इन मृदाओं में नमी और ह्यूमस जो है कम होते हैं। यानी कि यहाँ पर शुष्क जलवायु या फिर जो ऊंचा तापमान है और तीव्र गति से यहाँ पे बाष्पीकरण जब होता है तो इन मृदाओं में क्या है, नमी और ह्यूमस कम हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए इनमें किस किस की मात्रा पाई जाती है। यहाँ पर इनमें नाइट्रोजन अपर्याप्त और फॉस्फेट सामान्य मात्रा में होती है। यहाँ पे आप पहले का सेकंड सब पॉइंट लिख लेना कि इसमें क्या है, नाइट्रोजन अपर्याप्त मात्रा में, फॉस्फेट यहाँ पे सामान्य मात्रा में होती है, ठीक है। और ये मृदाएं कैसी हैं, ये अनुर्वर हैं, यानी कि ये मृदाएं लिख लेना, ये मृदाएं अनुर्वर हैं, इसी में लिख लेना ये मृदाएं अनुर्वर हैं। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इनमें क्या होता है कि जैसे जैसे इसके तली में बढ़ते जाते हैं, यानी मृदा का ऊपर का स्तर, बीच स्तर और नीचे, तो जैसे जैसे ऊपर का हटा के आवरण हटा के नीचे जैसे बढ़ते हैं तो नीचे की स्तरों में यहाँ पे कंकड़ों की परत पाई जाती है। तो ये बात यहाँ पे लिखी हुई है। तो यहाँ पर अगला पॉइंट लिख लेना, यहाँ पर सेकंड पॉइंट कि इसमें नीचे की ओर चूने की मात्रा बढ़ते जाने के कारण नीचे स्तरों में कंकड़ों की परतें पाई जाती हैं। यानी इसमें नीचे की ओर चूने की मात्रा बढ़ते जाने के कारण इसके निचले स्तरों पर क्या है, जो कंकड़ों की परत है वो यहाँ पर देखने को हमें मिलती है। अब देखिए यहाँ पर जो मृदा में कंकड़ों की यानी इसकी तली में कंकड़ों की जो परत होती है वो क्या करती है, वो पानी का रिसाव नहीं होने देती, यानी पानी का रिसाव निचली परत की ओर नहीं होने देती, पानी निचली परत की ओर भर, भरा सा रह जाता है। तो यहाँ पर वही बात कही गई है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप नोट कर लेना कि मृदा के तली स्तर में जो कंकड़ों की परत के बनने के कारण यहाँ पे पानी का क्या होता है, ये रिसाव सीमित हो जाता है, रिसाव नहीं हो पाता है। इसलिए सिंचाई के लिए किए जाने पर इन मृदाओं में पौधे पौधों की सतत वृद्धि के लिए नमी सदा उपलब्ध रहती है। ठीक है, ये यहाँ पर नोट कर लेना। देखिए एक बात मैं आपको बता दूं, जनरली जैसे आप क्या परसेप्शन बना लेते हैं, जैसे कुछ अभ्यर्थियों के मैंने देखे हैं, कुछ अभ्यर्थियों के साथ देखा, जैसे उनके सामने शुष्क मृदा का जिक्र आ गया और उनके सामने कोई ऐसा कथन आता है, मान लीजिए ऐसा कोई डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में कोई मान लीजिए ऑप्शन लिखा हुआ है, तो उन्हें यकीन नहीं हो पाएगा। यकीन क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि अगर उन्होंने नहीं पढ़ा है, नहीं लिखा है, तो उन्हें लगेगा कि नहीं शुष्क मृदा का मतलब यही होता है नमी ना होना, और यहाँ पर तो बात कही गई है कि भाई इनमें नीचे की तरफ वो पानी भर दिया जाए तो भाई नमी अच्छी खासी रहती है। तो इसलिए यहाँ पर एनसीईआरटी पढ़ना बहुत जरूरी है। यानी एनसीईआरटी जिसने पढ़ा होगा वो तो बड़े आसानी से टिक लगा जाएगा, कहेगा हाँ ये बात एनसीईआरटी में लिखी है, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पर शुष्क मृदा में भी अगर हम पानी उचित मात्रा में पानी का पोषण करें, पानी उचित मात्रा में पानी लगाएं, तो यहाँ पे पौधे बड़े कर सकते हैं। लेकिन जिसने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी है वो बता नहीं पाएगा। यही अंतर है एनसीईआरटी में और जो आप देखते हैं ना रैंडम वीडियो जिनमें कि आज पंद्रह ये वीडियो है आपकी झीलों के नाम, मिट्टियों के नाम, वहाँ पर ये सब चीज़ें पढ़ने को नहीं मिलेंगी आपको। ये सब चीज़ें आप जब सीक्वेंस में पढ़ेंगे, प्रॉपर वे में पढ़ेंगे, तब आपको सब चीज़ें पढ़ने को मिलती हैं। तो यहाँ पर आपने ये चीज़ें यहाँ पर नोट कर ली हैं इसके बारे में। अब देखिए ये मृदा पाई कहाँ कहाँ पाई जाती है वो भी लिख लेते हैं यहाँ पर। तो मैं नाम बता दे रहा हूँ कि ये पश्चिमी राजस्थान में आपके, ये पश्चिमी राजस्थान में, इसके अलावा दक्षिणी पंजाब में, यानी पंजाब का जो दक्षिणी वाला दक्षिणी पंजाब है यहाँ पर पाई जाती हैं। इसके अलावा दक्षिणी पंजाब के अलावा पश्चिमी हरियाणा में, ठीक है, पश्चिमी हरियाणा में पाई जाती हैं, ये लिख लेना आप, पश्चिमी हरियाणा में। आगे बढ़ते हैं और उत्तरी गुजरात के शुष्क प्रदेशों में पाई जाती हैं। ये पश्चिमी राजस्थान, दक्षिणी पंजाब, पश्चिमी हरियाणा और उत्तरी गुजरात के ये शुष्क प्रदेशों में मिट्टी ये पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं, शुष्क मृदाएं आपने देख ली। अब देखते हैं लवणीय मृदाएं। लवण का मतलब जो होता है इसमें लवण की मात्रा अधिक हो, यानी एक तरह से नमक की मात्रा अधिक हो। लवण से अभिप्राय जो है समुद्री लवण वगैरह मान सकते हैं, एक तरह से हम आम भाषा में बोलते हैं यानी कि नमकीन, नमक की मात्रा ज़्यादा हो, लवणीय मृदाएं ऐसी मृदाएं बोल सकते हैं हम, ठीक है। ठीक है, यानी लवण का मात्रा ज़्यादा हो, नम, नमक नहीं, सॉरी लवण, लवण एक अलग चीज़ है, लवण में नमक भी आ जाता है और चीज़ें आ जाती हैं। देखिए इन मृदाओं को मूलतः ऊसर के नाम से जाना जाता है, यानी इन मृदाओं को हम किस नाम से जानते हैं, ऊसर मृदाएं भी जानते हैं। नहीं, रेह या कल्लर आपने नाम सुना होगा, तमाम नाम है इनके लिए। तो इन मृदाओं को यहाँ पर ऊसर मृदाएं भी कहते हैं। और इसमें क्या है, इसमें सोडियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम का अनुपात अधिक होता है। ये पहला पॉइंट लिख लेना कि ऐसी मृदाओं को ऊसर मृदा भी कहते हैं, इनमें सोडियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम का अनुपात अधिक होता है। इसलिए ये क्या होती हैं, ये अनुर्वर होती हैं, यानी खेती के योग्य नहीं होती हैं और इनमें किसी प्रकार की वनस्पति नहीं उगती है।
ठीक है, ये नोट कर लिया होगा। अब देखिए यहाँ पर बताया गया है ये कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, यानी यहाँ पर बताया गया है कि शुष्क जलवायु और खराब आबहवा के कारण यहाँ पर लवणों की मात्रा इनमें बढ़ती जाती है। यानी शुष्क जलवायु का मतलब ये है जलवायु में नमी की मात्रा कम होने की वजह से और पानी का बहाव सही नहीं होने की वजह से इन मात्राओं में लवणों की मात्रा बढ़ती जाती है। ये बात यहाँ पे लिखी हुई है और ये सही बात भी है। यहाँ पे अगला पॉइंट यहाँ पे ये कहता है भाई कि ये मृदाएं जो हैं शुष्क और अर्धशुष्क और जलाक्रांत क्षेत्रों, यानी जो जल से घिरे रहते क्षेत्र हैं, और अनूप जो है दलदली क्षेत्रों में ये मृदा पाई जाती है। सेकंड पॉइंट आप लिख लेना कि ये मृदाएं शुष्क और अर्धशुष्क तथा जलाक्रांत क्षेत्रों और अनुपम में पाई जाती हैं। ठीक है, अब देखिए इनकी संरचना के बारे में बात कही गई है। इनकी संरचना कैसी होती है? संरचना इनकी बलुई मिट्टी से लेकर दुमटी तक होती है, दोमट भी इनमें पाई जाती है इन मृदाओं में। अब देखिए यहाँ पर इनमें कौन कौन से तत्वों का अभाव होता है वो भी लिख लेते हैं यहाँ पे, सेकंड का सेकंड सब पॉइंट। इनमें नाइट्रोजन और चूने की कमी होती है, नाइट्रोजन और चूने की यहाँ पर कमी होती है। लवण मृदाओं का जो अधिकतर विस्तार है, लवण मृदाओं की अगर बात करें, इनका विस्तार की बात करें तो इनका जो विस्तार है वो प्रसार पश्चिमी गुजरात, पूर्वी तट के डेल्टा और पश्चिम बंगाल के सुंदरबन क्षेत्रों में है। ठीक है, ये लिख लेना आप कि लवण मृदाओं का अधिकतर प्रसार पश्चिमी गुजरात, पूर्वी तट के डेल्टा और पश्चिमी बंगाल के सुंदरबन क्षेत्रों में है, जो कि आपको अभी ऊपर पढ़ा था कि शुष्क, अर्धशुष्क, जलाक्रांत क्षेत्र यानी जल से घिरे हुए क्षेत्र हैं, अनूप वगैरह हैं, दलदली क्षेत्र वगैरह, वहाँ पर ही मृदाएं पाई जाती हैं। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपने नोट कर ली होंगी। आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारे कुछ उत्तर प्रदेश साइड में भी आप देखते होंगे, उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में कि जहाँ पर, या पंजाब वगैरह के क्षेत्रों में जहाँ पर सबसे ज़्यादा पानी का प्रयोग हुआ है हरित क्रांति के दौरान, जल का बहुत ज़्यादा सिंचाई की गई है, तो उन जगहों पर भी ज़मीन ऊसर हो रही है, ज़मीन जो है ऊसर होती चली जा रही है। तो वो यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पे वही बात लिखी गई है चौथा पॉइंट में कि अत्यधिक सिंचाई वाले जो गहन कृषि क्षेत्र हैं, इनमें विशेष रूप से हरित क्रांति वाले क्षेत्रों में जो उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी है ये भी लवड़ी होती जा रही है। यानी बहुत ज़्यादा जो हम यहाँ पर इनमें खेती कर रहे हैं, गहन कृषि करते जा रहे हैं, उनसे क्या हो रहा है कि जो मिट्टी की उर्वरता है कमी आती जा रही है। मिट्टी की उर्वरता कम होने की वजह से भी, इसके अलावा सिंचाई बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, सिंचाई बहुत ज़्यादा करने की वजह से क्या है, वहाँ पर जो तत्व हैं वो तत्व किसमें बदलते जा रहे हैं, उन वो तत्व बदलते जा रहे हैं आपके ऊसर में, यानी लवण में बदलते जा रहे हैं। ठीक है, तो ये जो इनकी प्रगति है आप देख पा रहे होंगे कि कुछ क्षेत्र जो हैं, यानी आपके यूपी के जो कुछ क्षेत्र हैं वहाँ पर ऊसर ऊसर मिट्टी पाई जाती है और कुछ जगह हैं, तो वो यही बात यहाँ पे बताई गई है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर वही बात कहा है कि भाई यहाँ पर ये ऐसा क्यों हो रहा है, यानी कि आपने ऊपर अभी पढ़ा है यहाँ पे लाइन कि भाई जो अत्यधिक सिंचाई है इससे ये मृदाएं कैसी हो रही हैं, ये लवड़ी होती जा रही हैं, ऊसर मिट्टी बनती जा रही है। ये ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि भाई अत्यधिक सिंचाई जब होती है, यानी कि शुष्क जलवायु वाले क्षेत्रों में, यानी कि जहाँ पर नमी की मात्रा कम होती है, शुष्क जलवायु वाले क्षेत्र होते हैं, तो यहाँ पर जब अत्यधिक सिंचाई होती है तो केशिका क्रिया को बढ़ावा देती है। केशिका क्रिया होता होती क्या है? केशिका क्रिया के बारे में आपने इलेवन ट्वेल्थ की साइंस में, खास करके फिजिक्स में जो केशिका सिद्धांत है वो पढ़ा होगा।
आपने पढ़ा होगा केशकत्व के गुण के कारण आप देखते होंगे जो डिब्बी होती है, डिब्बी या लालटेन होती है, उसमें तेल जो होता है वो ऊपर की ओर चढ़ पाता है। केशकत्व का गुण आपने पढ़ा होगा, ठीक है। आपने ये भी पढ़ा होगा केशकत्व के गुण में कि भाई जल जो होता है वो केशका में ऊपर चढ़ जाता है, ठीक है, पतली सी नली में ऊपर चढ़ जाता है, जबकि पारा जो होता है ऊपर नहीं चढ़ पाता है। आपने पूरा सिद्धांत पढ़ा होगा। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप एक बार जाइए और केस का सिद्धांत आप पढ़िए, ठीक है। यानी कि यहाँ पर मैं साइंस की क्लास तो नहीं है, वरना मैं पूरा डिस्क्राइब कर देता क्या क्या होता है, कैसे कैसे चढ़ता है। तो केस का क्या होता है कि देखिए, केस का सिद्धांत ये कहता है कि भाई हर जगह छोटी छोटी बाल बाल जैसी यानी बाल की बारीक संरचनाओं के समान छोटी छोटी नलियाँ होती हैं जिनके जरिए पानी ऊपर चढ़ता है। जिनके जरिए क्या होता है, पानी जो है ऊपर चढ़ता है। जैसे आपने एक एग्जाम्पल मैंने आपके सामने दिया, जो आपकी तेल की डिब्बी है, अब तो डिब्बी देखने को नहीं मिलती ग्रामीण परिवेश में, डिब्बी या लालटेन अभी भी कुछ जगहों पर है, लेकिन अब अमूमन नहीं है। पहले के टाइम में जब हम लोगों का टाइम था तब आपने देखी होगी घर घर में जो तेल की डिब्बी में तेल ऊपर चढ़ता है। आपने देखा है कि भाई तेल की ऊपर लौ जल रही है और नीचे से तेल खाली होता जा रहा है, तेल ऊपर चढ़ता जा रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? ये केशिका क्रिया के द्वारा होता है। यानी केशिकाएं यानी कि उन जो रेशे होते हैं, कपड़े के रेशे की जो बत्ती वगैरह होती है कपड़े की या फिर किसी की भी हो, कॉटन यानी कॉटन वगैरह से बने या कोई और धागे वगैरह तंतु की बत्ती होती है, उसमें क्या होता है, केशिका बन जाती है, एक केशिका की जैसी नली टाइप बन जाती है। तो क्या करती है, ऊपर से जब ऊपर ऑक्सीजन के साथ दहन होता है, यानी कि ऊपर ज्वाला जल रही होती है, तो ज्वाला क्या करती है, अपनी ओर वो चीज़ों को आकर्षित करती है, अपनी ओर खींच खिंचाव करती है। तो ऐसे करके मिट्टी का तेल वगैरह या फिर और भी कोई ऑयल है वो ऊपर चढ़ जाता है। सेम केस का प्रक्रिया मिट्टी में भी होती है। यानी मिट्टी में क्या होता है कि बहुत सारी ऐसी पतली पतली बारीक बारीक नलियाँ बन जाती हैं, जिनमें क्या होता है, जिनकी वजह से जो नीचे के स्तर से नमी है ऊपर के स्तर तक पहुँच पाती है। हम जो खेतों को जोतते हैं, खेतों को जोतने से क्या होता है, जो केसका की नलियां होती हैं वो टूट जाती हैं। नलियों को टूटने की वजह से आप देखते होंगे एकदम खेत एकदम मालूम पड़ता है बहुत गीला गीला हो गया। तो गीला गीला क्यों मालूम पड़ता है, क्योंकि केसका की जब नलियां टूट जाती हैं तो अपने आप खेत में नमी आ जाती है, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे कही गई है कि जब हम ज़्यादा सिंचाई करते हैं तो क्या होता है, ये केशिकाएं जो अपने साथ नीचे से नमी सो, सोख कर लाती हैं, वही केशिकाएं नीचे से क्या होता है, लवणीय पदार्थों को ऊपर की ओर खींच लाती हैं। तो लवणीय पदार्थों को जब नीचे से ऊपर की ओर खींच लाएंगी तो उससे क्या होगा कि ऊपर की हिस्सा जो है संस्तर ए, संस्तर वाली ऊपर वाली परत है, ये लवणीय हो जाती है। ये बात यहाँ पर कही गई है। तो आप यहाँ पर अब आप नोट करेंगे इसी में ही, चौथा पॉइंट तो आपने लिख लिया है, चौथे का सब पॉइंट लिखेंगे कि शुष्क जलवायु वाली दशाओं में अत्यधिक सिंच-, अत्यधिक सिंचाई केसा-, केशिका क्रिया को बढ़ावा देती है, जिसके परिणाम स्वरूप, ठीक है, यहाँ पर नमक की, नमक ऊपर की ओर बढ़ता है और मृदा की सबसे ऊपरी परत में नमक जमा हो जाता है। तो ऐसे करके आप देख पा रहे होंगे कि ये, ये जो इस क्रिया के फलस्वरूप क्या होता है, जमीन लवणीय या ऊसर जमीन हो जाती है, ठीक है। यानी नीचे के संस्तरों में क्या होता है, नीचे के तत्वों संस्तरों में संस्तर ए बी सी हमने पढ़े थे, उनसे तत्व जो होते हैं ऊपर के संस्तर में पहुंच जाते हैं केशिका क्रिया के द्वारा। जब बार बार हम पानी लगाते हैं, बार बार खेतों की जुताई करते हैं, तो क्या होता है, ये केशिका क्रिया के द्वारा नीचे वाले तत्व ऊपर आ जाते हैं। तो ऐसे करके भूमि यहाँ पर ऊसर में तब्दील हो जाती है। तो यहाँ पर वही बात बताई गई है। देखिए वर्तमान में आपने सुना होगा जिप्सम, जिप्सम ये खाद होती है, ठीक है।
जिप्सम खाद की वजह से क्या होता है कि ये जो प्रक्रिया है, देखिए ये रासायनिक संगठन की वजह से क्या होता है कि ये प्रक्रिया की वजह से जो ऊसर ज़मीन है, वो ऊसर ज़मीन फिर से जो है यहाँ पर उर्वर हो जाती है इस जिप्सम जिप्सम खाद के डालने से। तो यहाँ पर आप लिख लेना इसी में चौथे का सेकंड सब पॉइंट कि इस प्रकार के क्षेत्रों में, इस प्रकार के क्षेत्रों में, इस प्रकार के क्षेत्रों में लवणता की समस्या से निपटने के लिए जिप्सम डालने की सलाह दी जाती है। जिप्सम एक खाद है। जिप्सम क्या है? खाद है। जिसको देखिए रासायनिक नाम के हिसाब से अगर हम इसे देखें तो कैल्शियम सल्फेट डिहाइड्रेट के नाम से इसे जाना जाता है। रासायनिक नाम अगर इसका देखें तो कैल्शियम सल्फेट डिहाइड्रेट के नाम से ये जानी जाती है, ठीक है। तो आपने यहाँ पर ये नोट कर लिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। तो ऐसे करके आपका ये पांचवा सॉरी छठी, छठवां पॉइंट था आपका। कौन सी मृदा थी ये वाली? यानी कि हमारी लवण मृदा थी, कंप्लीट हो गई। अब अगली मृदा जो है ये पीटमय मृदा है। सातवीं मृदा है आपकी, सातवीं मृदा का प्रकार है, यह है पीटमय मृदा। ये मृदाएं कहाँ पाई जाती हैं? देखिए इन मृदाओं का विकास वहाँ होता है जहाँ पर अच्छी खासी वर्षा होती है। इसके अलावा उच्च आर्द्रता होती है, यानी नमी भी अच्छी खासी होती है। इसके अलावा वहाँ पर वनस्पति भी बहुत ज़्यादा पाई जाती है। तो ऐसी मृदाएं को यहाँ पर यहाँ किस मृदा क्या कहते हैं? पीट मृदा कहते हैं। तो पहला पॉइंट आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक आप नोट कर लेना। अब देखिए क्या होता है कि जब अच्छी खासी वर्षा हो रही है, इसके अलावा आर्द्रता भी बहुत ज़्यादा है और पेड़ पौधे भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो क्या होता है, पेड़ पौधों के जो पत्ते वगैरह होते हैं वो टूट टूट के गिरते रहते हैं। उनके टूट फूट के गिरने की वजह से, सड़ गलने की वजह से क्या होता है, इसकी मिट्टी में जैव पदार्थ इकट्ठे होते रहते हैं, यानी बड़ी मात्रा में इसकी मिट्टी में जैव पदार्थ संगठित हो जाते हैं। तो यहाँ पर वही बात लिख लेना इसी में सब पॉइंट कि यहाँ पर आप इसी में सब पॉइंट लिख लेना पहले का कि अतः इन मृदाओं में जैव पदार्थों की बड़ी, यानी कि यहाँ पर लिख लेना अतः, ऊपर से लिख लेना, सॉरी यहाँ से नहीं लिखना था, ये यहाँ से लिख लेना अतः इसी में सब पॉइंट कि अतः इन क्षेत्रों में मृत जैव पदार्थ बड़ी मात्रा में इकट्ठे हो जाते हैं, ठीक है, जो मृदा को ह्यूमस और पर्याप्त मात्रा में जैव तत्व प्रदान करते हैं। ये आपने लिख लिया होगा। अब देखिए इन मृदाओं में जैव पदार्थों की जो मात्रा है वो कितनी कितनी है, ये पहले का सेकंड सब पॉइंट, इसमें 40 से 50 परसेंट तक तो जैव पदार्थ यानी ह्यूमस होता है। इसके अलावा ये मान ये मृदाएं जो है सामान्यतः गाढ़े और काले रंग की ये होती हैं। अब ये मृदाएं कहाँ कहाँ पाई जाती हैं ये भी बताया गया है। देखिए ये मृदाएं आपके जो है अधिकतर आपका बिहार रीजन, ठीक है, इसके अलावा बिहार का उत्तरी भाग, उत्तरांचल का दक्षिणी भाग, पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्र और उड़ीसा और तमिलनाडु में ये पाई जाती हैं। देखिए अगली मृदाएं जो आपकी हैं, ये आपकी जो है आठवें नंबर की मृदा जो है ये है वन मृदा, ठीक है। वन मृदाएं जैसा कि नाम से ही आप समझ में आ रहा है कि भाई यहाँ पे वन क्षेत्र होते हैं, वहाँ पर ये मिट्टियाँ पाई जाती हैं। तो अगली मृदा आपकी वन मृदा है, ठीक है। तो कहाँ कहाँ पाई जाती हैं ये मृदाएं जो हैं, पर्याप्त वर्षा वाले वन क्षेत्रों में, ठीक है, वर्षा पर्याप्त वर्षा वाले क्षेत्रों में ही ये बनती हैं। और इन मृदाओं का निर्माण पर्वतीय पर्यावरण में होता है, पहली बात ये जान लीजिए। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर अगली स्थिति देखिए, यहाँ पर घाटियों में ये बात करें तो घाटियों में ये मृदाएं जो होती हैं यहाँ पर ये दोमटी प्रकृति की और पांशु यानी सॉफ्ट प्रकृति की होती हैं ये। तो यहाँ पर आप लिख लेना सेकंड पॉइंट कि घाटियों में ये दुमटी और पांशु यानी सॉफ्ट प्रकृति की और ऊपरी ढालों में ये मोटे कणों वाली होती हैं। देखिए यहाँ पर इसके अलावा ये हिमालय के जो हिमाच्छादित वाले इलाके हैं, हिमालय के जो हिम से ढके हुए जो हिस्से हैं, तो वहाँ पर ये कम अम्लीय हो यानी अम्लीय होती हैं और इनमें कम ह्यूमस पाया जाता है। तो सेकंड का सब पॉइंट लिख लेना कि हिमालय के हिमाच्छादित क्षेत्रों में ये अम्लीय और कम ह्यूमस वाली होती हैं। अब देखिए यहाँ पर मिट्टी के बारे में बहुत अच्छी बात कही गई है, ये आप नोट करके लिख लेना। देखिए मृदा तंत्र को यहाँ पर जीवित तंत्र की संज्ञा दी गई है। यहाँ पे कहा गया है मृदाएं जो है, मिट्टियाँ जो है वो जीवित तंत्र हैं, किसी भी अन्य प्राणी की तरह यह विकसित, क्षय और निम्नीकृत होती हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, आप समझने वाली बात है। देखिए काफ़ी बार क्या होता है कि हम अभ्यर्थी जो हैं, अभ्यर्थी इन सब लाइनों को नहीं समझ पाते हैं और इन सब लाइनों को इसलिए छोड़ देते हैं कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, जबकि यही लाइनें जो होती हैं वो यूपीएससी एग्जाम में जब डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन बनता है तब यही लाइनें आपकी महत्वपूर्ण हो जाती हैं। ठीक है, नहीं अब अगर आप ये लाइन अगर लिख लेंगे तो आप समझ में आ जाएगा कि मृदा एक जीवित तंत्र, जीवित तंत्र ये है कि इसमें तमाम पोषक तत्व पाए जा रहे हैं। पोषक तत्वों के अलावा ये मृदाएं जो है तमाम तरह के पौधों को, तमाम तरह के जीव जंतुओं को संपोषण भी प्रदान कर रही हैं, तो इसलिए इन्हें जीवित तंत्र की संज्ञा दी गई है। ये आप ध्यान रखना, तो ये नोट करके आप ये लिख लेना। अगली हेडिंग जो आपकी यहाँ पर आप पड़ेगी ये पड़ेगी मृदा अवकर्षण। मृदा अवकर्षण का मतलब ये है कि मृदा में उर्वरता की कमी, इसे मृदा अवकर्षण, अवकर्षण के रूप में जाना जाता है। तो आप लिख लेना कि मृदा अवकर्षण को मृदा की उर्वरता के ह्रास के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। इसमें होता क्या है, इसमें जो है मृदा का जो पोषण स्तर है वो गिर जाता है और अपरदन और दुरुपयोग के कारण मृदा की गहराई कम हो जाती है। गहराई का मतलब ये है कि ऊपर की परत का ह्रास हो जाती है, तो ऐसे करके जो पोषक तत्वों वाली परत है वो कम गहरी रह जाती है। ये बात यहाँ पे कही गई है। देखिए मृदा की अवकर्षण की दर ये किस पर निर्भर करती है? अवकर्षण की दर भू आकृति यानी कैसी भू आकृति है, पवनों की गति कैसी है, हवाएं कैसी चल रही हैं और वर्षा की मात्रा के अनुसार ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर भिन्न भिन्न होती है। यानी जरूरी नहीं है कि भाई मृदा की अवकर्षण की दर हर जगह एक जैसी हो। हो सकता है जैसे आपने लेटराइट मृदा के बारे में देखा कि भाई अच्छी खासी वर्षा हो रही है तो ऊपर वाले तत्वों को ह्रास जल्दी हो गया, निक्षालन हो गया। ठीक है, कुछ जगह आपने देखा कि भाई रेगिस्तानी प्रकृति की जलवायु है जैसे राजस्थान में, ठीक है, तो वहाँ की मृदाएं शुष्क मृदाएं टाइप पाई जाती हैं, ये आपने देखा। ठीक है, तो ऐसे करके वही बात बताई गई है कि भाई ये सब चीज़ें किस पर डिपेंड करती हैं, अवकर्षण की दर यानी मृदा में पोषक तत्वों की कमी जो डिपेंड करती है वो भूआकृति पर, पवनों की गति पर और वर्षा की मात्रा मात्रा के अनुसार ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर भिन्न होती है। आगे देखते हैं यहाँ पर अगली हेडिंग है मृदा अपरदन।
मृदा अपरदन का मतलब क्या है भाई? मृदा का एक आवरण है। आवरण का मतलब आपने जो Soil प्रोफाइल पढ़ा था, मृदा प्रच्छेद का पढ़ी थी, आपने देखा था संस्तर ए, संस्तर बी, संस्तर सी, तो यहाँ पर आपने ये भी देखा था हर संस्तर में कुछ ना कुछ पोषक तत्व तो मौजूद हैं। ए संस्तर में सबसे ज़्यादा होते हैं, बी में बी में जो है ए और सी का संक्रमण होता है, यानी ए से कुछ तत्व आते हैं और सी से कुछ तत्व आते हैं, ऐसे करके आपने देखा था। तो यहाँ पर वही बात कही गई है कि मृदा अपरदन कब होता है, यानी जब ऊपर वाली परत का विनाश हो जाती है, ऊपर वाली परत का क्षरण हो जाता है, तो इसे मृदा अपरदन में रखा गया है। तो यहाँ पर वही यहाँ पर नोट कर लेना पहला पॉइंट कि मृदा के आवरण का विनाश जो है वो मृदा अपरदन कहलाता है, ठीक है। और ये प्रक्रिया किस किस के फलस्वरूप होती हैं? ये देखिए बहते जल की वजह से होती हैं, पवनों की अपरदा अपरदनात्मक प्रक्रियाएं जो होती हैं, मृदा निर्माणकारी प्रक्रियाएं साथ साथ घटित होती रहती हैं, यानी बहते जल की और पवनों की जो अपरदन, यानी ये बहता जल और पवन ने जो क्या करती है, मृदा का अपरदन करती हैं, यानी मृदा का क्षरण करती हैं, ठीक है। वहीं मृदा निर्माणकारी प्रक्रियाओं में क्या आपने देखा होगा, ये भी प्रक्रिया साथ साथ होती रहती है, जैसे निक्षेपण वगैरह की प्रक्रिया है, नदियाँ वगैरह निक्षेपण भी करती हैं, तो ऐसे करके क्या मृदा का निर्माण भी होता है, यानी ये प्रक्रिया अपने आप में साथ चलती रहती है, यानी मृदा के अपरदन की प्रक्रिया और मृदा के निक्षेपण की प्रक्रिया जो है, बनने की प्रक्रिया साथ साथ चलती है, ठीक है, यानी प्राकृतिक रूप से साथ साथ चलती रहती है, इनमें साम्य एक संतुलन बना रहता है। लेकिन आप सभी जानते हैं जब इनमें मानवीय हस्तक्षेप किया जाता है तो क्या होता है, तो स्थिति विकराल हो जाती है। तो यहाँ पर वही सेकंड सब पॉइंट लिखा गया है यहाँ पर कि कई बार क्या होता है, प्राकृतिक अथवा मानवीय कारकों से यह संतुलन बिगड़ जाता है, जिससे मृदा के अपरदन की दर बढ़ जाती है। और आप सभी जानते हैं कि जो प्राकृतिक से ज़्यादा जो मानवीय कारक हैं वो ज़्यादा जिम्मेदार हैं, क्योंकि मानवीय कारकों में आप जानते होंगे अवैध खनन, जनसंख्या की वृद्धि की बढ़ती हुई मांग, ठीक है, कृषि के लिए बहुत ज़्यादा भूमि का विस्तार, तो इन सब की वजह से प्रकृति वनस्पति को साफ किया जा रहा है। तो आप देख पा रहे होंगे मृदा की कहीं ना कहीं परतों का अपरदन हो रहा है इन सबसे। तो ये सब चीज़ें आप जानते हैं, लिखवाना नहीं चाहता मैं, और आप ऑलरेडी जानते हैं। अब देखिए यहाँ पर मृदा के अपरदन के दो प्रमुख कारण कौन कौन से हैं वो यहाँ पर नोट करेंगे। यहाँ पर देखिए यहाँ पर पवन यानी कि वायु और जल मृदा अपरदन के ये दो प्रमुख शक्तिशाली कारक हैं, ये आप यहाँ पे नोट कर लेना। यानी यहाँ पर आपके पवन और जल जो है वो मृदा अपरदन के दो प्रमुख कारण हैं। अब देखिए पवन कैसे करती है मृदा का अपरदन वो बताया गया है। पवन के द्वारा जो अपरदन होता है वो शुष्क और अर्ध शुष्क प्रदेशों में महत्वपूर्ण होता है, ठीक है। अब वहीं जल की बात कही गई है सेकंड सब पॉइंट में। देखिए भारी वर्षा और खड़े ढालों वाले प्रदेशों में बहते जल द्वारा ये क्या है, किया गया अपरदन ये महत्वपूर्ण होता है। यानी वर्षा कैसे अपरदन करती है, या तो खुला मैदान हो या फिर बहता हुआ जल हो, सॉरी सॉरी खुला मैदान बोल रहा हूँ, खड़े ढाल हो, यानी ढालों पर वर्षा हो रही है, ढालों पर वर्षा होने से क्या होता है कि ऊपर की परत ये मिट्टी जो बहती चली जाती है वर्षा तीव्र गति से होने की वजह से, या फिर जो है कहीं जल बह रहा है नदियों वगैरह की वजह से, नदियाँ वगैरह कटान करती हैं तो उस वजह से जो है मिट्टी वगैरह ये बह जाती है, तो वो बात यहाँ पे कही गई है। तो सेकंड का सेकंड सब पॉइंट भी नोट कर लिया होगा। देखिए पुनः इन्होंने यहाँ पे पवन और जल मृदा को अपरदन के दो कारण बताए हैं। पुनः इन्होंने क्या किया है, जल अपरदन को दो रूपों में विभक्त कर लिया है। जल अपरदन को दो रूपों में इन्होंने विभक्त कर लिया है और ये रूप जो है वो अक्सर पूछे जाते हैं, ये रूप अक्सर पूछे जाते हैं। जल अपरदन के दोनों रूप इंपॉर्टेंट है ये।
पहला तो इसमें सब पॉइंट आप डालेंगे, यहाँ पे आप लिख लेना कि जल अपरदन दो रूपों में होता है। पहला यहाँ पे पहला सब पॉइंट या पहली सब हेडिंग थर्ड का ये है परत अपरदन, ठीक है। ऊपर की जो परत है इसे परत अपरदन बोलते हैं। तो ये कहाँ होता है, यानी यह समतल भूमियों पर मूसलाधार वर्षा जब होती है इसके बाद, और इसमें मृदा का हटना आसानी से दिखाई भी नहीं देता है, लेकिन यह अधिक हानिकारक है क्योंकि इससे मिट्टी की सूक्ष्म और अधिक ऊपरी परत हट जाती है। यानी कि परत अपरदन में क्या होता है कि भाई कहीं मूसलाधार वर्षा हुई और ऊपर की जो परत है वो दिखाई भी नहीं दे रही है, कट रही है कि नहीं कट रही है, लेकिन धीरे धीरे करके परत जो है परत का अपरदन होना स्टार्ट हो जाता है, परत टूट फूट जाती है, कट फट जाती है, ठीक है। तो वही बात यहाँ पर कही गई है इसमें परत अपरदन में। वहीं अवनालिका अपरदन जो होता है वो दिखाई देता है आंखों से। तो यहाँ पर सेकंड सब पॉइंट थर्ड का आप डालेंगे, थर्ड की second sub point second sub heading अवनालिका अपरदन, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेना यह सामान्यतः तीव्र ढालों पर होता है, यानी यहाँ पर तीव्र ढाल होती हैं, खड़े ढाल होते हैं वहाँ पर होता है, ठीक है, खड़े ढालों पर होता है। यानी कि आपने देखा होगा कि पहाड़ वगैरह या फिर कहीं भूखंड वगैरह से नदियाँ वगैरह निकल के आती हैं तो ढालों को अपना गहरा करती जाती हैं, अपनी जो जो नदी द्रोणियाँ हैं उनको गहरा करती जाती हैं, ठीक है। तो गहरा करने के चक्कर में क्या होता है, वो अवनालिका अपरदन होता जाता है। तो वही बात यहाँ पर कही गई है कि यह सामान्यतः तीव्र ढालों पर होता है। वर्षा से गहरी हुई अवनालिकाएं, ठीक है, क्या कर देती हैं ये, वर्षा से गहरी हुई अवनालिकाएं कृषि भूमियों को छोटे छोटे टुकड़ों में ये खंडित कर देती हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में खंडित कर देती हैं, ठीक है। और इसकी वजह से क्या होती है, जिससे कृषि के लिए ये अनुपयुक्त हो जाती है भूमि, इसकी वजह से क्या होती है, भूमि कृषि के लिए अनुपयुक्त हो जाती है। अब देखिए सेकंड सब पॉइंट का ही सब पॉइंट चलेगा यहाँ पर, सेकंड सब पॉइंट का ही सब पॉइंट इस तरह से। देखिए सब पॉइंट का सब पॉइंट करने के लिए मैं इस तरह का साइन यूज करता हूँ, ये आप पता होगा आपको, ठीक है। सेकंड का सेकंड सब पॉइंट, तो यहाँ पर आप लिखेंगे कि जिस प्रदेश में अवनालिकाएं अथवा बीहड़ अधिक संख्या में होती हैं उसे हम उत्खात भूमि कहते हैं, उत्खात भूमि स्थलाकृति कहा जाता है। जैसे चंबल द्रोणी, ये उत्खात भूमि का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, ठीक है, चंबल द्रोणी या चंबल नदी की वजह से। तो यहाँ पर आप इसी में अगला सब पॉइंट लिख लेना, सब पॉइंट का सब पॉइंट आप लिख लेना यहाँ पर, ठीक है, ये लिख लेना आप कि इसी में चंबल नदी द्रोणी, चंबल नदी द्रोणी के विस्तृत बीहड़, के विस्तृत बीहड़, ठीक है, कॉमा तमिलनाडु और पश्चिमी बंगाल में भी पाए जाते हैं। यानी यहाँ लिख लेना तमिल तमिलनाडु के विस्तृत बीहड़, इसके अलावा तमिलनाडु पश्चिम बंगाल में भी ये पाए जाते हैं। क्या? अवनालिका अपरदन वाले परिणाम। वर्तमान में अगर देखा जाए आपके यहाँ देश में, यानी थर्ड सेकंड का ही अगला सब पॉइंट आप नोट करेंगे इसमें कि देश की लगभग आठ हज़ार हेक्टेयर भूमि प्रतिवर्ष बीहड़ में परिवर्तित हो रही है। यानी अवनालिका अपरदन की वजह से लगभग हर साल आठ हज़ार हेक्टेयर भूमि जो है वो प्रतिवर्ष बीहड़ों में परिवर्तित हो जाती है, यानी उत्खात भूमि में परिवर्तित हो रही है, ठीक है। तो ये तो आपने उत्खात भूमि के कारण जान लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर वही बात कही गई है कि भाई मृदा अपरदन रोकने के लिए क्या करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष लगाएं, वृक्षों की जो जड़ें होती हैं वो मिट्टी को रोक कर रखती हैं, ठीक है। इसके अलावा पहाड़ी भाग जो होते हैं वहाँ पर मृदा अपरदन अलग होता ज़्यादा होता है तो वहाँ पर सीढ़ी वगैरह बनाएं, तो ये सब बातें कही गई हैं। तो इन सब बातों को हम यहाँ पे मृदा संरक्षण वाले टॉपिक में कवर कर लेंगे, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगली हेडिंग है मृदा संरक्षण। मृदा संरक्षण से आप जानते हैं कि भाई मृदा अपरदन को रोकना है, मृदा की जो ऊपरी परत है, बाह्य आवरण है, जिसको, जिसका विनाश हो रहा है उसको रोकना है, ठीक है। तो यहाँ पे वही बात कही गई है मृदा अपरदन के बारे में, सर्व अपरदन बोला संरक्षण के बारे में, बारे में कि मृदा संरक्षण एक विधि है जिसमें मिट्टी की उर्वरता बनाए रखी जाती है और मिट्टी के अपरदन और क्षय को यहाँ पर रोका जाता है और मिट्टी की निम्नलिखित दशाओं को सुधारा जाता है। निम्नलिखित दशाओं का मतलब मान लीजिए मिट्टी में अगर कहीं ऊसर या बंजर हो रही है मिट्टी, या फिर कहीं बीहड़ में तब्दील हो रही, उत्खात में तब्दील तब्दील हो रही है, तो उसे सही किया जाता है, ठीक है। तो ये मृदा संरक्षण के अंतर्गत उपायों में आ जाता है, ठीक है। अब देखिए मृदा जो अपरदन है वो हर साल हमारे राष्ट्रीय आय में भी नुकसान करता है, क्योंकि हमने बताया था कि आठ हज़ार हेक्टेयर भूमि जो है हर साल कैसे में तब्दील हो रही है, बीहड़ में तब्दील हो रही है। तो आप देख सकते हैं ऐसे करके हमारे यहाँ उत्पादन पर भी प्रभाव पड़ रहा है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि भाई मृदा सरकार हम संरक्षण करें। तो यहाँ पर हमने कुछ तर्कसंगत समाधान ढूंढे हैं, तो आप इसी में लिख लेना तर्कसंगत समाधान डाल के, सब हेडिंग डाल के, ठीक है। इसमें पहला वन बाई वन करके हम लिखते जाते हैं कौन कौन से समाधान ढूंढे हैं हमने। देखिए पहला समाधान तो हमने ये ढूंढा है कि मान लीजिए कोई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर 15 से लेकर 25 परसेंट ढाल प्रवणता होती है, इन ढाली नुमा आप देखते हो खड़े, आपने देखा होगा खड़े ढाल वाले कुछ कुछ इस तरह से ढाल होते हैं, मंद ढाल होते हैं, कुछ कुछ एकदम ऐसे खड़े ढाल टाइप हो जाते हैं, ठीक है, इलाके। तो वो चीज़ें बताई गई हैं भाई खड़े ढाल पर हमें कैसे यहाँ पर मृदा अपरदन रोकना है, ठीक है। तो वो बात यहाँ पे कही गई है यहाँ पर। तो यहाँ पर बताया गया कि क्या है कि 15 से लेकर 25 परसेंट ढाल प्रवणता वाली भूमि का उपयोग कृषि के लिए नहीं होना चाहिए, ठीक है। और यदि ऐसी भूमि पर खेती करना जरूरी भी हो तो इस पर सावधानी से सीढ़ीदार खेत बना लेने चाहिए। तो इस पर क्या करने चाहिए हमें, तो इस पर सीढ़ीदार खेत बना लेने चाहिए, सावधानी हटा देना, तो इस पर सीढ़ीदार खेत बना लेने चाहिए। ये पहला पॉइंट आप नोट कर लेना। इसके अलावा जो अतिचारण है यानी अतिचराई है, जो लोग बहुत ज़्यादा चराई करते हैं, चराई से मैंने बताया था कि जानवरों के खुर होते हैं, खुर की वजह से क्या होता है मिट्टी की ऊपरी परत को नुकसान पहुंचता है, तो बहुत ज़्यादा चराई भी नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा जूम खेती करते हैं, जूम खेती में आपको पता होगा कि भाई मृदा की उर्वरता खत्म होने के बाद उसे छोड़ देते हैं और बाद में किसी और भूमि की तलाश कर लेते हैं, ऐसे करके चलती है। तो इन प्रक्रियाओं को रोकना होगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें जो ग्रामीण परिवेश के हमारे ग्रामवासी हैं इनको अवगत करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिख लेना सेकंड पॉइंट में, अतिचराई और स्थानांतरित कृषि की के दुष्परिणामों से ग्रामवासियों को अवगत करवाना। सेकंड पॉइंट में उपाय ये है कि अतिचारण और स्थानांतरित कृषि के दुष्परिणाम से ग्रामवासियों को अवगत करवाना, ठीक है। इसके अलावा एक विधि आपने देखी समोच्च रेखा। समोच्च रेखा मतलब क्या है कि समान रूप से मेड़बंदी करके, ठीक है, या समोच्च रेखी मेड़बंदी करके सीढ़ीदार खेत बनाना है, यानी समोच्च रेखा या सीढ़ीदार वो एक ही बात है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है इसमें। ये होता है भाई मेड़ क्रिएट कर दी, ठीक है, जिससे क्या होगा कि भाई मिट्टी वगैरह बहकर ना जाए, पोषक तत्व वगैरह बहकर ना जाए पानी के साथ, तो समोच्च रेखा ऐसे बोल देते हैं। तो थर्ड पॉइंट यहाँ पर आप नोट कर लेना कि समोच्च रेखा के अनुसार मेड़बंदी, समोच्च रेखी सीढ़ीदार खेत बनाना, नियमित वानिकी करना, ठीक है। नियमित वानिकी का मतलब है एक समय समय पर पेड़ पौधे लगाएंगे तो पेड़ पौधे लगाने से क्या होता है, उनकी जड़ें जो होती है मिट्टी को रोक के रखती हैं, तो मिट्टी जब रुकी रहेगी तो क्या होगा, मृदा अपरदन नहीं होगा, मृदा अपरदन नहीं होगा तो मृदा की ऊपरी परत का क्षरण भी नहीं होगा, ऐसे करके मृदा संरक्षित होगी। नियंत्रित चराई करवाना, आवरण फसलें उगाना।
आवरण फसलों से अभिप्राय यहाँ पर आपने देखा होगा, कुछ फसलें ऐसी होती हैं जो मृदा की उर्वरता को बनाए रखती हैं। मृदा की ऊपर उर्वरता यानी मृदा की ऊपरी परतों को जो है यानी कि उसे मजबूत बनाए रखती हैं, उन्हें जो है बेकार नहीं होने देती हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे कहा गया मिश्रित खेती, सस्यावर्तन, यदि ये कुछ उपचार हैं। मिश्रित खेती से अभिप्राय ये है कि आपने देखा होगा कि नियमित एक ही फसल करते जाने से क्या होता है, मृदा में, मृदा के ऊपरी तत्व जो है उनमें पोषक तत्वों में कमी आ जाती है। तो इसलिए क्या करते हैं हम, जैसे हमने कुछ मान लीजिए कोई फसलें उगा ली, उसके बाद कहीं ना कहीं दाल की खेती कर लेते हैं, चना चने की खेती कर लेते हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें क्या करती हैं, ये मृदा की उर्वरता को बढ़ाती हैं, क्योंकि नाइट्रोजनी उर्वरक होते हैं प्राकृतिक रूप से ये, और ये मृदा की उर्वरता को बढ़ाने में सहायक होते हैं, तो इसलिए मिश्रित खेती की जाती है। सस्यावर्तन में क्या होता है कि भाई जो खाद वगैरह है, यानी कि आप जो जैव खाद वगैरह है, जैसे जो जो पेड़ पौधों के बचे हुए अवशेष वगैरह होते हैं उनसे मिलाकर खाद बनाई जाती है, तो ऐसे करके करके कुछ ट्रीटमेंट किया जाता है। तो यहाँ पर आप लिख लेना मिश्रित खेती तथा सस्यावर्तन, सॉरी सस्यावर्तन कट गया, सस्यावर्तन आदि उपचार, ठीक है। अब यहाँ पर जहाँ पर अवनालिकाएं बन रही हैं, यानी आपने अवनालिकाओं का जिक्र किया, जहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में अवनालिकाएं बन रही हैं, यहाँ पर बड़ी संख्या में नदी, नदियाँ वगैरह निकल रही हैं और यहाँ से अवनालिका अपरदन हो रहा है, तो वहाँ पर हमें कैसे रोकना है, तो वहाँ पर हमें बांध बनाने चाहिए। चौथा पॉइंट यही है, बड़ी अवनालिकाओं में, ठीक है, जल की अपरदनात्मक तीव्रता को कम करने के लिए रोक बांधों की एक श्रृंखला बनानी चाहिए। यानी उसे जो जल तीव्र गति से आ रहा है, जिससे हमारी मृदा का अपरदन हो रहा है, अवनालिका अपरदन हो रहा है, उसको रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए, तीव्र बांध बनाने चाहिए, ठीक है। ये बात आपने लिख ली होगी। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर अगली बात यहाँ पर कही गई है, पांचवा पॉइंट, जो आपके शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्र हैं, ठीक है, तो इसके लिए जो बालू के टीले वगैरह यहाँ पे पाए जाते हैं इनमें, तो इनके प्रसार को रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए, यानी कि यहाँ पर वृक्षों की रक्षक मेखला बनानी चाहिए। रक्षक मेखला का मतलब ये है कि भाई ये कोई क्षेत्र है, ये कोई खेत है, तो इस खेत के चारों ओर हमने क्या कर दिया, यहाँ पर पेड़ उगा दिए। तो पेड़ उगाने से क्या हुआ, इसके बगल वाले वाली बालू के टीले वगैरह हैं वो हमारे इस खेत में प्रवेश नहीं कर पाएंगे, उसे रक्षक मेखला बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वही नोट कर लेना पांचवा पॉइंट कि शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में कृषि योग्य भूमि पर बालू के टीलों के प्रसार को वृक्षों की रक्षक मेखला बनाकर तथा वन्य कार्य करके तथा वन्य कृषि करके रोकने के प्रयास करने चाहिए, ठीक है। अब देखिए अगला उपाय हमारे भारत की सरकार कर रही है। यहाँ पे कहा गया है कि भारत सरकार द्वारा स्थापित केंद्रीय मृदा संरक्षण बोर्ड ने देश के विभिन्न भागों में मृदा संरक्षण के लिए अनेक योजनाएं बनाई हैं, लेकिन फिर भी वो योजनाएं जो हैं अल्प साबित हुई हैं, इतनी ज़्यादा कारगर नहीं हो पाई हैं, लेकिन फिर भी सरकार प्रयास कर रही है, ठीक है। नहीं सस्ते दामों पर आपने देखा होगा जिप्सम वगैरह प्रोवाइड करवाना और भी बहुत सारी कृषि की विधियाँ बताना, ठीक है, अपने स्तर पर सरकार प्रयास कर रही है, तो वही बात यहाँ पे दोहराई गई है।
ऐसे करके आपका ये वाला चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। आई होप आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा। देखिए, आप लोगों से मैं बार बार गुजारिश यही करता हूँ, एटलीस्ट एनसीईआरटी के तो नोट्स आप बना ही लीजिए, यानी एनसीईआरटी के आप नोट्स बना लेंगे तो कम से कम आपका जो बेस है वो स्ट्रांग हो जाएगा। एनसीईआरटी के नोट आप सभी के पास होने चाहिए, मेरा मानना ये है। रेफरेंस बुक या स्टैंडर्ड बुक जो भी पढ़ें, अंडरलाइन कर लें, वो भी काम चल जाएगा, लेकिन एनसीईआरटी के नोट्स आपके पास जो है लिखित में ही होने चाहिए, ठीक है। क्योंकि एनसीईआरटी जो है बहुत सारी चीज़ों का जो है यहाँ पर बेस क्लियर कर देती है, बहुत सारी चीज़ें। और यहाँ पर स्पेशली यूपीएससी एग्जाम तो एनसीईआरटी बेस्ड ही होता है, यानी हम स्टेट पीसीएस की अगर बात छोड़ दें, यूपीएससी की बात करें तो यूपीएससी एग्जाम में मोस्टली यहाँ पर एनसीईआरटी से ही ऑप्शन उठाए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए, कुछ समस्याएं आप लोगों की थी पिछले अध्याय को लेकर। जैसे कुछ लोगों ने कहा कि सर कुछ आंकड़े जो हैं अपडेट करवा देते तो बेटर रहता है, यहाँ पुराने आंकड़े लिखे हैं। देखिए, मैं अपडेट, अपडेट करवाने की अपने स्तर पर पूरी कोशिश करता हूँ। कभी कभी क्या होता है, अभी छः महीने से, देखिए मैं अपनी बात बता दे रहा हूँ, लगभग लगभग विगत चार पाँच महीने से मैं करंट अफेयर्स नहीं देख पा रहा हूँ। अपनी एक्चुअली बता रहा हूँ, कंडीशन ये है कि भाई करंट अफेयर्स में अभी नहीं देख पा रहा हूँ खुद, तो इस वजह से अभी जो नवीनतम आंकड़े हैं वो अभी मेरे माइंड में नहीं थे, ठीक है। तो इसलिए मैंने कुछ किताबों का सहारा लिया, वहाँ पर देखा तो वहाँ पर आंकड़े वो भी शायद 2019 के लास्ट के थे, लेकिन अभी 2020 में आते आते आंकड़े परिवर्तित हो गए। देखिए, आंकड़े जो होते हैं वो हर साल परिवर्तित होते हैं, हर साल क्या हर महीने में परिवर्तित हो जाते हैं। तो दायित्व तो आपका है। अगर मान लीजिए आप देख रहे हैं कि भाई कहीं पार्क बढ़, बढ़ रहे हैं, मान लीजिए कोई पार्क जो है 104 से 105 हो गया है, 105 से 106 हो गया, तो अपने हिसाब से आप चेंजेस कर लीजिए, ठीक है। मान लीजिए अभी जो वन्य जीव वन्य जीव अभ्यारण्य क्षेत्र बताई मैंने पाँच सौ तैंतालीस बताए, वर्तमान में मैंने अभी देखा, अभी मैंने वेबसाइट जो गवर्नमेंट की चेक करी वहाँ पाँच सौ इक्यावन दिखा रहा है, जबकि कहीं पे अपडेट नहीं किया गया है। तो ये सब चीज़ें क्या है, ये सब चीज़ें सर्वे वगैरह चलती रहती हैं और टाइम टू टाइम अपडेट होती रहती हैं। तो आप लोगों का दायित्व ये बनता है कि देखिए नोट्स खराब नहीं होते हैं आपके, नोट्स कुछ भी खराब नहीं होते हैं। कुछ लोगों की मानना यह है कि भाई नोट्स अगर हमने बना लिए तो खराब, नोट्स खराब नहीं होते हैं। बस आपको क्या है कि जैसे ही अगर करंट अफेयर्स में आंकड़ा आपको दिख जाए कि कोई नया पार्क ऐड हो रहा है, राष्ट्रीय उद्यान में बायोस्फीयर रिजर्व ऐड हो रहा है, तो आप तुरंत जाइए। और संग, यहाँ पर मैंने आपसे पहले भी कहा था कि नोट्स बनाते टाइम पे इतनी, इतना बात तो ध्यान रखिए कि स्पेसिंग छोड़ दीजिए, यानी जिस चैप्टर को एंड कर रहे हैं कम से कम वहाँ पर आधा पेज छोड़ दीजिए। मान लीजिए अभी आपने ये Chapter-6 कंप्लीट किया है, तो Chapter-6 यहाँ पे कंप्लीट हुआ है, उसका आधा पेज लगभग पौना पेज लगभग छोड़ दीजिए खाली ब्लैंक। मान लीजिए कोई नए तथ्य आते हैं तो उस पेज पर आप ऐड कर देंगे नए तथ्य। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि कुछ लाइनें छोड़ दिया कीजिए, स्पेस कर दिया कीजिए कि नए तथ्यों को जो रखने की जगह मिल सके, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है आप, आप अपने स्तर पर भी ऐड कर सकते हैं, जरूरी नहीं है यहाँ पर आपके मयंक सर हर जगह रिसर्च करें। मैं अपनी पूरी कोशिश करता हूँ, कभी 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 बार क्या होता है कि मेरे पास इतना टाइम नहीं हो पाता है कि भाई मैं इतनी रिसर्च कर पाऊँ, ठीक है। तो मजबूरी होती है, मैं प्रीवियस आंकड़े लिखवाने पड़ते हैं मुझे, ठीक है। लेकिन अगर आप लोगों को आते हैं, मैंने आपसे भी ये भी कहा था, अगर आप लोगों को आते हैं आंकड़े, आप लोगों को अपडेटेड मालूम है, तो आप मुझे कमेंट करके तत्काल बताइए, मैं आपके कमेंट को तत्काल पिन करवा देता हूँ और अगले वीडियो में बता भी देता हूँ, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस नहीं, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद।